हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Doubtnut की क्लास में। बच्चों आज हम संबंध एवं फलन का नवे नंबर का लेक्चर देखने जा रहे हैं, जिसमें बच्चों मैं आपको फलनों के संयोजन के बारे में बताऊंगा। बच्चों हमने पिछली क्लास में भी फलनों का संयोजन देखा था, वहां पर काफी सारे बच्चों को समझ में आ गया था, कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया था। तो जिन बच्चों को समझ में नहीं आया उन्हें घबराने की बात नहीं है। आज मैं आपको फिर से फलनों के संयोजन को समझाने वाला हूं और बच्चों आज मैं आपको इसको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के द्वारा समझाऊंगा, ठीक है। तो आज की क्लास में बने रहिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों ये टॉपिक है फलनों का संयोजन, क्योंकि आगे के टॉपिक भी इसी पर केंद्रित हैं, आधारित है, ठीक है। तो इस टॉपिक को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके बच्चों, तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी सारे बच्चों ने मुझे ज्वाइन कर लिया है। तो जितने भी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है वो जल्दी से जल्दी थम्स अप करेंगे, सो that मुझे पता लग सके कि आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया है। सभी बच्चे थम्स अप कीजिए। अब बच्चों बात करें हम इस अध्याय की प्रगति की, तो देखो इस अध्याय के आरंभ में हमने सबसे पहले समुच्चय के बारे में जाना। बच्चों समुच्चय को आप 11वीं क्लास में पढ़ के आ चुके थे, बट समुच्चय एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए मैं आपको, मैंने आपको इसका पूरा रिवीजन करा दिया था। इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध का रिवीजन किया कि संबंध क्या होता है, समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल क्या होता है, संबंध का प्रांत, सहप्रांत और परिसर हम कैसे ज्ञात करते हैं। उसके बाद हमने एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा जिसका नाम था संबंधों के प्रकार। हमने काफी सारे संबंधों के प्रकार देखे, जैसे रिक्त संबंध क्या होता है, सार्वत्रिक संबंध क्या होता है, तत्समक संबंध क्या होता है, स्वतुल्य, सममित, संक्रामक, तुल्यता संबंध क्या होता है। उसके अलावा एक छोटा सा संबंध और देखा था, प्रतिसम्मित संबंध। इन सभी संबंधों में स्वतुल्य, सममित, संक्रामक और तुल्यता, ये चार संबंध बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। ओके बच्चों, अब इसके बाद हमने आरंभ किया फलन। फलन में सबसे पहले तो हमने ये जाना कि फलन क्या होता है, उसके पश्चात फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखा। फिर बच्चों मैंने आपको फलनों के प्रकार बताए, जिनमें हमने एकैकी फलन, बहु एकैकी फलन, आच्छादक फलन और अंतःक्षेपी फलन के बारे में बात की। अब बच्चों बात कर रहे हैं हम इस अध्याय के एक और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है फलनों के संयोजन की, ठीक है। और आगे आने वाली क्लास यानी कि नेक्स्ट क्लास में आप प्रतिलोम फलन के बारे में पढ़ोगे, ठीक है। उसके बाद एक टॉपिक और रह जाएगा आपका द्विआधारी संख्या, इसे भी आप आगे आने वाली क्लासेस में पढ़ोगे। तो जो बच्चों के मन में ये डाउट है कि सर आप ncert के क्वेश्चन कब कराओगे, तो मैं उस डाउट का निदान अभी कर देता हूं। बच्चों जब आपका ये अध्याय पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा उसके बाद मैं आपको ncert एक्सरसाइज के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है।
ठीक है बच्चों, ओके। अब बच्चों आज हम देखेंगे सबसे पहले फलनों का संयोजन क्या होता है ये, और उसके बाद हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे। ठीक है। अच्छा, आज की क्लास को आरंभ करने से पहले बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि विभिन्न भिन्न बोर्डों का रिजल्ट आ चुका है, तो हम हमने भी कई स्टूडेंटों से कनेक्ट किया है और मैं आपको बता दूं कि हमने ऑलमोस्ट दो पंद्रह सौ सत्तर स्टूडेंट के समथिंग हमारा कांटेक्ट हुआ है, जिसमें से वन थाउजेंड प्लस स्टूडेंट के 90 परसेंट से अधिक मार्क्स हैं। 1570 में से 1000 प्लस के 90 प्रतिशत से अधिक मार्क्स हैं। ठीक है। अच्छा, अब बच्चों हम आरंभ करते हैं अपनी आज की क्लास को, और आज की क्लास का आरंभ करते हैं हम एक क्विज के माध्यम से। ठीक है, क्विज के माध्यम से बच्चों हम आज की क्लास को आरंभ कर रहे हैं, तो सभी बच्चे तैयार हो जाएंगे क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है आज की क्विज का पहला प्रश्न, जो कि ये है। यहां पर आपको f ऑफ माइनस एक प्लस एफ ऑफ दो प्लस एफ ऑफ चार का मान बताना है, क्या मान होगा? तो बताइए बच्चों क्या मान होगा? बहुत अच्छे मनोज कुमार, बहुत अच्छे। आपकी पढ़ाई के प्रति जो लगन है ना, उसको देखकर मैं बहुत भावुक होता हूं। आपने आईआईटी का कोर्स भी ज्वाइन कर रखा है, आपने ट्वेल्थ का वीआईपी कोर्स भी ज्वाइन कर रखा है, उसके अलावा आप मेरी क्लास यहाँ पर भी देखने आते हो। बहुत अच्छे बच्चों, यदि आपने इस तरीके से मेहनत करी तो डेफिनेटली आप भी 95 प्लस मार्क्स लेके आओगे। हाँ बेटा, ये फ्री क्लास है। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। तो देखो सबसे पहले हम निकालेंगे एफ ऑफ माइनस एक। अब एफ ऑफ माइनस एक निकालने के लिए हमें x बराबर माइनस एक रखना पड़ेगा। अब देखो माइनस एक एफ ऑफ एक्स की किस परिभाषा में आता है, वो आता है बच्चों आपकी इस परिभाषा में। तो ये हो जाएगा तीन गुणा माइनस एक बराबर में माइनस तीन हो जाएगा। ऐसे ही आप एफ ऑफ दो निकालोगे। अब x बराबर दो रखना पड़ेगा आपको। अब देखो दो कहां पे रखोगे आप, इस परिभाषा में, तो यहां हो जाएगा ये दो का वर्ग अर्थात चार। इसके बाद आप लिखा लोगे एफ ऑफ चार। अब चार निकालने के लिए आपको x बराबर चार रखना पड़ेगा। अब देखो x बराबर चार कहां पर आ रहा है, यहां पर, तो ये हो गया दो गुणा चार मतलब कि आठ। तीनों को जोड़ दो, तीनों को जोड़ेंगे देखो क्या हो जाएगा, आठ और चार बारह, बारह में से तीन गए तो नौ। तो कौन सा विकल्प हमारा सही हो गया बच्चों, ए विकल्प। ठीक है, तो बिल्कुल आसान प्रश्न था। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने सही आंसर दिया भी है। मनोज कुमार, रविशंकर, प्रतिमा, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया भी है, ठीक है, बहुत अच्छे। बच्चों क्विज के टाइम पर आप लार्ज कर लिया करो, ठीक है, तो आपको दिखाई दे जाएगा। ओके, ठीक है, अच्छा ठीक है बच्चों। अब बच्चों हम लोग आरंभ करते हैं अपने आज के टॉपिक को, जिसका नाम है फलनों का संयोजन, ठीक है। तो वैसे तो मैंने आपको फलनों का संयोजन कल की क्लास में पढ़ा दिया था, बट मैं आपको एक बार फिर से इसको रिवाइज करवाता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले तो बच्चों हम फलनों के संयोजन को एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के द्वारा समझेंगे। तो देखो ध्यान से समझना, मान लो आप लोग फोटो खिंचवाने के लिए फोटोशॉप की दुकान पर गए, ठीक है, दुकान पर गए, आपने कहा, आपने दुकानदार से बोला कि भैया हमारा फोटो खींच दो, तो भैया के पास होगा एक कैमरा, वो कैमरे से आपकी फोटो क्लिक करेगा, कर दी क्लिक उसने, ठीक है। अब उसके बाद वो वहाँ से एक चिप निकालेगा, उस चिप को लगाएगा कंप्यूटर में, कंप्यूटर में लगाएगा, ठीक है। अब कंप्यूटर में बच्चों उसके पास होता है फोटोशूट, उसमें वो आपके चेहरे को, चाहे आपकी ब्राइटनेस बढ़ानी हो या कुछ और भी चेंज करना हो आपकी फोटो में, तो वो चेंज करता है, ठीक है। उसके पश्चात उस फोटो को भी भेज देता है प्रिंटर के पास। अब प्रिंटर आपकी बढ़िया सी फोटो निकाल लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या हुआ, ध्यान से समझना। यहाँ पर यह हुआ कि सबसे पहले इस कैमरे ने आपके चेहरे का लिया इनपुट, सबसे पहले इस कैमरे ने आपके चेहरे का लिया एक इनपुट, ठीक है। उसके बाद में इस इनपुट से इसने इनपुट लिया, अब इसने दिया एक आउटपुट और उस आउटपुट को डाला गया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से एक आउटपुट मिला, उस आउटपुट को हमने यहाँ पे डाल दिया। अब वो आउटपुट बच्चों इस कंप्यूटर के लिए काम करेगा इनपुट का, क्योंकि वो तो चीज आई है इसके अंदर, तो वो इसके लिए इनपुट का काम कर गया। अब यहाँ पर भी कुछ चीजें की गई, कुछ करेक्शन किए गए आपकी इमेज में, और फिर यहाँ से एक न्यू जनरेट हुआ, वो यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपका इनपुट आया और फिर उसके बाद में आपको इमेज मिल गई, ठीक है। तो इसका मतलब फलनों का संयोजन होता है कि एक फलन का आउटपुट दूसरे फलन का इनपुट बन जाए, उसे हम बच्चों फलनों का संयोजन कहते हैं। यहाँ पर कुछ बच्चों को डाउट हो जाता है कि क्या सर फलनों के संयोजन का मतलब यह है कि हम फलनों का योग कर रहे हैं? तो बच्चों मैं आपके इस डाउट को दूर कर देता हूं, नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। फलनों के संयोजन का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हमें फलनों का योग करना है। फलनों के संयोजन का मतलब है कि हमें दो फलनों को किसी संबंध से एक दूसरे से जोड़ना है, कंपोजिट करना है। इसलिए इस फंक्शन को, इस फलनों के संयोजन को हम अंग्रेजी में बोलते हैं कंपोजिट फंक्शन। क्या बोलते हैं? कंपोजिशन ऑफ फंक्शन बोलते हैं, ठीक है, कंपोजिशन ऑफ फंक्शन। ओके, तो कंबाइंड कर रहे हैं हम लोग फंक्शन को यहां पर। ओके बच्चों, तो ये होता है फलनों का संयोजन। अब मान लो मेरे पास में कोई एक समुच्चय है, इसमें है एक, दो, तीन और चार, ठीक है। अब इस समुच्चय ए से मैंने कुछ, ये मेरा पास इनपुट था स्टार्टिंग में, अब मैंने यहां पर कुछ काम किया और कुछ काम करने के पश्चात अब काम कौन करेगा, एक फलन करेगा। तो मान लो फलन एफ था, ठीक है। यहां पर हमने कुछ यहां पर काम किया, काम किया, खिचड़ी पकाई कुछ, और खिचड़ी पकाने के पश्चात हमें आउटपुट मिला एक, आठ, सत्ताईस और चौसठ के रूप में, ठीक है। ये हमें आउटपुट मिल गया। अब इस आउटपुट को बच्चों हमने किसी और के इनपुट में डाल दिया, मान लो हमने जी के इनपुट में डाल दिया, ठीक है। तो हमने इस आउटपुट को, ये हमारे पास आउटपुट आया एफ का, इस आउटपुट को हमने जी के इनपुट में डाल दिया। अब जी के इनपुट में डाला, अब ये भी कुछ काम करेगा और यहां से फिर से मुझे एक आउटपुट मिल गया। अब मान लो वो आउटपुट मेरे पास है चार, आठ, सोलह और बत्तीस, ठीक है। ये मेरे पास यहां पर आउटपुट मिल गया, ठीक है। तो यहां पर देखो मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले कुछ वैल्यू डाली, ठीक है। उन वैल्यू को मैंने कुछ फंक्शन लगाया, कुछ फलन लगाया उन वैल्यू के अंदर, और फिर मैंने एक आउटपुट स्टार्ट किया। अब इस आउटपुट को मैंने किसी दूसरे फलन के अंदर डाला तो ये दूसरे फलन के लिए इनपुट हो गया। अब इस इनपुट का उसने कुछ झमाला किया और फिर हमें एक कुछ आउटपुट मिल गया, ये हमें आउटपुट मिल गया, ठीक है। तो ये जो आउटपुट मिलाना बच्चों, यही होता है फलनों का संयोजन, ठीक है। तो देखो यहां पर हमारे पास एक फलन था एफ, जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित था। एक फलन जी था जो कि समुच्चय बी से समुच्चय सी में परिभाषित था। हमने इन दोनों फंक्शन को कंबाइंड किया और एक नया फलन बच्चों हमें प्राप्त हुआ, जो कि समुच्चय ए से समुच्चय सी के बीच में है। कहां से है वो? समुच्चय ए से समुच्चय सी के बीच में है, और इस फलन को कहा जाता है जी ओ एफ, ठीक है। इसे हम इन दोनों फलनों का संयोजन कहते हैं और जी ओ एफ से रिप्रेजेंट करते हैं, निरूपित करते हैं, ठीक है। और ये कहां से कहां में परिभाषित होता है? ए से सी में परिभाषित होता है, ठीक है। तो ये होता है बच्चों आपके फलनों का संयोजन, ठीक है। अब मैं आपको ये बताता हूं कि हम फलनों के संयोजन को निरूपित कैसे करते हैं। तो बच्चों देखो, एक तो निरूपित करते हैं हम जी ओ एफ की सहायता से, गॉफ की सहायता से। एक हम निरूपित करते हैं फॉग की सहायता से। एक एक करके आपको इसका मतलब समझाऊंगा, ठीक है। एक बच्चों हमारे पास एफ ओ एफ भी होता है, फॉफ भी होता है, एक हमारे पास जी ओ जी भी होता है, गॉग भी होता है, ठीक है। अच्छा, यहां पर आपको एक्स भी लिखा मिल जाएगा, एक्स भी लिखा मिल जाएगा। अब इनका मतलब क्या होता है, इनका मतलब आप लोग समझिएगा, ठीक है। तो जी ओ एफ ऑफ एक्स का मतलब होता है जी ऑफ एफ ऑफ एक्स, ठीक है। मतलब इसका ये कि यहां पर जो एक्स है वो इनपुट है, पहले मैंने एफ के अंदर इनपुट डाला तो मुझे आउटपुट मिला एफ ऑफ एक्स। अब ये एफ ऑफ एक्स इनपुट का काम करेगा जी के लिए, ठीक है। तो ये जी का इनपुट है, इनपुट जी के अंदर डाला तो जो मुझे अब मिलेगा वही मेरा आउटपुट हो जाएगा, अर्थात जी ओ एफ ऑफ एक्स हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, फिर F O G of X क्या होता है? ये होता है F of G of X. अब यहां पर जो इनपुट डाला जा रहा है वो जी के अंदर डाला जा रहा है, फिर हमें जी ऑफ एक्स मिल रहा है, एक आउटपुट मिल रहा है, वो आउटपुट एफ के लिए इनपुट का काम करेगा। फिर हमने उस इनपुट को एफ के अंदर डाला तो हमें एक आउटपुट मिला, वो है आपका एफ ओ जी, ठीक है। ऐसे ही F O F of X क्या होगा, F of F of X हो जाएगा। जी ओ जी ओ एक्स क्या होगा, G of G of X हो जाएगा, ठीक है। ओके बच्चों, तो ये होता है आपके फलनों के संयोजन को निरूपित करने का तरीका। ओके, अब फलनों के संयोजन कब परिभाषित होते हैं इसके बारे में मैं आपको और बता देता हूं। इसके बारे में वैसे तो मैंने आपको पिछली क्लास में बता दिया था, ठीक है। तो देखो, एक तो हमें बात करनी चाहिए एफ ओ जी के बारे में और एक बात करनी चाहिए हमें जी ओ एफ के बारे में, ठीक है। तो देखो, एफ ओ जी कब परिभाषित होगा और जी ओ एफ कब परिभाषित होगा इसके बारे में आपको बताता हूं। तो मानो माना दो फलन है हमारे पास, एक फलन एफ है जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है, एक फलन जी है जो कि समुच्चय सी से समुच्चय डी में परिभाषित है, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले मैं लिख रहा हूं एफ एक फलन है जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है, जी एक दूसरा फलन है जो कि समुच्चय सी से समुच्चय डी में परिभाषित है। ओके बच्चों, ये हमने दो फलन मान लिए। अब सबसे पहले हम बात करेंगे जी ओ एफ की, कि जी ओ एफ कब परिभाषित होगा और कहां से कहां में परिभाषित होगा, और फिर हम बात करेंगे एफ ओ जी के बारे में, ठीक है। तो देखो, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि जो फलन पहले लिखा हो उसका तो लेना है प्रांत, और जो फलन बाद में लिखा हो उसका लेना है हमें परिसर, ठीक है। तो एफ ओ जी कब परिभाषित होगा? एफ ओ जी तब परिभाषित होगा जब जी का प्रांत एफ के परिसर के बराबर हो, अर्थात एफ ओ जी के परिभाषित होने के लिए बी बराबर होना चाहिए सी के, बी किसके बराबर होना चाहिए? सी के बराबर होना चाहिए। अर्थात अर्थात जी का प्रांत बराबर होना चाहिए एफ के परिसर के, अर्थात एफ का जो आउटपुट है वो जी का इनपुट होना चाहिए। तो जी ओ एफ परिभाषित होता है। और ये कहां से कहां में होता है? ये होता है समुच्चय ए से समुच्चय डी के अंतर्गत, ठीक है। तो ये होता है आपका जी ओ एफ। अब बात करते हैं बच्चों एफ ओ जी की। तो देखो यहां पर पहले कौन आया? एफ। अब एफ का प्रांत अर्थात ए बराबर होना चाहिए जी के परिसर के अर्थात डी के। तो यहां पर ए बराबर डी होगा, अर्थात एफ का प्रांत बराबर हो जाएगा जी के परिसर के। एफ का प्रांत जी के परिसर के बराबर हो जाएगा। और जो आपका एफ ओ जी होगा ये समुच्चय सी से समुच्चय बी में परिभाषित होगा। अब देखो हमने समुच्चय सी क्यों लिखा, क्योंकि देखो बच्चों F O G of X है इसका मतलब। अब ये एक्स क्या होगा? ये जी का प्रांत होगा। तो जी का प्रांत क्या है? सी है, तो इसलिए यहां पर सी आया। और यहां पर हमें क्या मिलेगा? एफ का आउटपुट मिलेगा, तो वो क्या है? बी, तो ये बी हो गया, ठीक है। तो इसलिए ये सी से बी में परिभाषित है, ये ए से डी में परिभाषित है। तो ये होते हैं आपके बच्चों फलनों के संयोजन। चलो इसको हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। तो मान लो आपके पास में एक फलन है एफ, जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है, ठीक है। और एफ ऑफ एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर के, ओके। अब एक कोई फलन जी है जो कि समुच्चय बी से समुच्चय सी में परिभाषित है, और ये है जी ऑफ एक्स बराबर में ये आपका मान लो टू एक्स है, ठीक है। अब हमें ज्ञात करना है जी ओ एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो पहले तो ये देखो कि क्या ये परिभाषित है। अब परिभाषित होने के लिए जी का प्रांत एफ के परिसर के बराबर होना चाहिए। तो देखो यहां पर जी का प्रांत एफ के परिसर के बराबर है, इसका मतलब ये परिभाषित है, ठीक है। अब ये होता क्या है, तो जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर होता है जी of F of x के, इसके बराबर होता है। अब एफ ऑफ एक्स क्या है आपके पास, एफ ऑफ एक्स है एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया जी ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पर देखो जी ऑफ एक्स है टू एक्स है, और यहां पर एक्स की जगह एक्स स्क्वायर है, तो ये हो गया टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया जी ओ एफ ऑफ एक्स। तो इस प्रकार से बच्चों हम फलनों का संयोजन ज्ञात करते हैं। उम्मीद है प्रत्येक बच्चे को ये समझ में आ गया होगा अच्छे से कि कैसे हम फलनों का संयोजन ज्ञात करते हैं।
ठीक है बेटा, न्यू चैप्टर जल्दी स्टार्ट करेंगे, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो पहले इसको अच्छे से आप समझ लीजिए। समझ में आ गया सही बच्चों को फलनों का संयोजन? अब समझ में आ गया, क्लियर है? फोर एक्स स्क्वायर नहीं होगा बेटा, टू एक्स स्क्वायर होगा। देखो हमें एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रखना है। एक बार रिपीट कर दीजिए। चलो बेटा मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं। तो देखो मान लो हमारे पास कोई एक फलन है जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है तथा एफ ऑफ एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर के, ठीक है। अब एक कोई दूसरा फलन है जी जो कि समुच्चय बी से सी में परिभाषित है और जी ऑफ एक्स बराबर है टू एक्स। अब मैं आपसे कहता हूं कि आप मुझे जी ओ एफ ऑफ एक्स ज्ञात करो, क्योंकि यार हमारा काम क्या है, हमारा काम है एफ ओ जी और जी ओ एफ ज्ञात करना। तो यहां पर हम जी ओ एफ ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है। अब कैसे ज्ञात करना है वो समझो। तो देखो हमें बोला गया जी ओ एफ ज्ञात करने के लिए। अब पहले हम ये चेक करेंगे कि क्या ये परिभाषित है या नहीं है। तो इसको परिभाषित चेक करने के लिए हम देखेंगे कि जी का प्रांत एफ के परिसर के बराबर है या नहीं। तो यहां पर हमने देखा कि जी का प्रांत है बी और एफ का परिसर क्या है, एफ का सहप्रांत क्या है, बी है, ठीक है। तो जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, ठीक है। यहां पर सहप्रांत लिख दो ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। सहप्रांत लिख दोगे ज्यादा बेटर रहेगा, नहीं तो आपको कंफ्यूजन होता रहेगा, ठीक है। एफ के सहप्रांत के, ऐसे यहां पर जी के सहप्रांत के, सहप्रांत लिख दो, ठीक है, ओके ओके बच्चों। तो यहां पर हमने देखा कि जी का जो प्रांत है वो एफ के सहप्रांत के बराबर है, इसका मतलब जी ओ एफ परिभाषित है, ठीक है। अच्छा, अब जी ओ एफ ऑफ एक्स का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जी of F of x. अब एफ ऑफ एक्स क्या दिया गया है बच्चों में, X square. F of x क्या दिया गया है, एक्स स्क्वायर दिया गया है, तो ये हो गया जी ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब जी ऑफ एक्स क्या है, दो एक्स है। अब हमें यहां पर जी ऑफ एक्स में एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रखना है। तो जैसे कि देखो मान लो मैं आपसे कहता हूं कि एफ ऑफ एक्स बराबर में दो एक्स है, ठीक है, और मैं आपसे कहता हूं कि एफ ऑफ तीन का मान ज्ञात करो, तो आप एक्स की जगह पर तीन रखते हो ना, तो दो गुणा तीन ऐसे छह बता देते हो। सेम ऐसे ही बच्चों यदि मैं आपसे जी ऑफ एक्स स्क्वायर पूछ रहा हूं तो हम एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रखेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर। शुभम बेटा दो एक्स स्क्वायर होगा, फोर एक्स स्क्वायर नहीं होगा। हमें एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रखना है तो वो दो एक्स है तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है बच्चों अब आपको? अंजलि बेटा, मनोज बेटा, क्लियर है अब आपको?
प्रत्येक बच्चे को क्लियर है अब ये चीज समझ में आ गया? ठीक है सर, दो कहां से आया? बेटा जी ऑफ एक्स बराबर क्या है, दो एक्स है। यहां पर आप x की जगह पर एक्स स्क्वायर रखोगे तो केवल x की जगह पर एक्स स्क्वायर रखना है, दो तो एज इट इज रहेगा, तो ये दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब बच्चों हम लोग कुछ उदाहरण करते हैं। तो देखो पहला उदाहरण है, मान लीजिए कोई f एक फलन है जिसका प्रांत है एक दो तीन चार, सह प्रांत है एक चार नौ सोलह। जी एक फलन है जिसका प्रांत है एक चार नौ सोलह और सह प्रांत है चार सात बारह उन्नीस। दो फलन इस प्रकार हैं कि एफ ऑफ एक बराबर एक, एफ ऑफ दो बराबर चार, एफ ऑफ तीन बराबर नौ, एफ ऑफ चार बराबर सोलह है। जी ऑफ एक और जी ऑफ चार के मान सात है, जी ऑफ नौ, जी ऑफ सोलह के मान उन्नीस है। तो आपको जी ओ एफ ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो बच्चों इस तरीके के प्रश्नों को हम लोग करते हैं तीर आरेख द्वारा। ठीक है, तो देखो चाहे तो तीर आरेख द्वारा भी कर सकते हो आप इस तरीके के प्रश्नों को, चाहे तो बच्चों आप लोग इस तरीके के प्रश्नों को मैथमेटिकल रूप से भी कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको तीर आरेख के बारे में बता रहा हूं, उसके पश्चात मैं आपको मैथमेटिकल फॉर्म, मतलब मैथमेटिक्स तो है ही है, मतलब दूसरे तरीके के बताऊंगा। ठीक है, तो देखो सबसे पहले यहां पर एक समुच्चय है ए, यह है एक दो तीन चार। अब एक दूसरा समुच्चय बी है, यह है एक चार नौ सोलह। ठीक है, और एक दूसरा समुच्चय है जिसका है चार सात बारह उन्नीस, ये समुच्चय सी है। अब एक फलन एफ है जो कि ए से बी में परिभाषित है। देखो ये ए है, ये बी है, तो एक तो ए से बी में परिभाषित है, एक बी से सी में परिभाषित है, तो ये एक दूसरा फलन जी है जो कि बी से सी में परिभाषित है। अब यहां पर देखो कनेक्शन कैसे है, तो देखो एक का कनेक्शन किसके साथ है, एफ ऑफ एक बराबर है एक के, तो एक का कनेक्शन एक के साथ है। एफ ऑफ दो बराबर चार है, दो का कनेक्शन चार के साथ है। एफ ऑफ तीन बराबर है नौ के, तीन का कनेक्शन नौ के साथ है। एफ ऑफ चार बराबर है सोलह के, तो चार का कनेक्शन सोलह के साथ है। ठीक है, अच्छा अब यहां पर देखो जी ऑफ एक का कनेक्शन किसके साथ है, तो देखो जी ऑफ एक का कनेक्शन है सात के साथ, साथ में जी ऑफ चार का कनेक्शन भी सात के साथ है, जी ऑफ नौ का कनेक्शन उन्नीस के साथ है, जी ऑफ सोलह का कनेक्शन भी उन्नीस के साथ है। ठीक है, तो ये बच्चों हमने तीर आरेख से निरूपण कर दिया जी ओ एफ का। ठीक है, अच्छा अब देखो जी ओ एफ होगा क्या, तो जी ओ एफ बच्चों आपका समुच्चय ए से समुच्चय सी में परिभाषित होगा, ये बात सही है। और देखो ये परिभाषित है या नहीं पहले ये भी चेक कर लेते हैं। तो बी बी परिभाषित है भाई, जी का प्रांत एफ के परिसर के बराबर है तो जी ओ एफ परिभाषित है, ठीक है। और ये कहां से कहां में परिभाषित होगा, समुच्चय ए से समुच्चय सी में, ठीक है। इसका मतलब इसके अंतर्गत समुच्चय ए के अवयव डाले जाएंगे और सी के अवयव हमें प्राप्त होंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैंने एक डाला, तो एक मान लो मैंने मशीन है कोई, एफ कोई मशीन है, इसके अंदर मैंने एक इनपुट डाला तो एक आउटपुट मिल गया एक, ठीक है। एफ ने आउटपुट दे दिया एक। अब इस आउटपुट को फिर से डाला गया जी मशीन के अंदर, तो मुझे क्या मिला फिर, अब आउट, अब जी का इनपुट बन गया ये, अब मुझे आउटपुट मिल गया सात। तो इसका मतलब बच्चों हमारे पास में देखो ए ये होगा, सी ये होगा, ये ए है ये सी है, यहां पर एक दो तीन चार है, यहां पर चार सात बारह और उन्नीस है। अब देखो एक का कनेक्शन किसके साथ आया मेरे पास, सात के साथ, एक का कनेक्शन आया सात के साथ। ऐसे दो, दो से चार मिला, चार से मिल गया सात, तो दो का कनेक्शन भी सात के साथ आ गया। तीन, तीन से मिला नौ, नौ से मिल गया उन्नीस, तो तीन का कनेक्शन उन्नीस के साथ आ गया। चार, चार से मिला सोलह, सोलह से मिल गया उन्नीस, तो चार का कनेक्शन उन्नीस के साथ आ गया। तो ये हो गया आपके जी ओ एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो तीर आरेख से तो हम ऐसे निकाल सकते हैं। अच्छा हम दूसरे तरीके से निकालें तो कैसे निकालेंगे, तो देखो हमें ये प्राप्त पता लग गया कि जी ओ एफ का प्रांत ए है और सहप्रांत सी है, ठीक है। अब प्रांत में कौन कौन से अवयव हैं, प्रांत में हमारे पास अवयव हैं एक दो तीन चार, ये हमारे पास अवयव हैं, ठीक है। सबसे पहले बच्चों मैंने यहां पर डाला एक को, ठीक है, तो इसका मतलब हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ एक। अब देखो एफ ऑफ एक का मान कितना है, एफ ऑफ एक का मान है बच्चों एक, तो ये मेरे पास हो गया जी ऑफ एक। अब देखो जी ऑफ एक का मान कितना है, जी ऑफ एक का मान है मेरे पास सात, तो ये आ गया मेरे पास सात। इसका मतलब जब आपने गॉफ फंक्शन के अंदर एक डाला तो मुझे सात मिला, ठीक है। ऐसे ही जब मैंने जी ओ एफ के अंदर दो डाला तो ये हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ दो। अब एफ ऑफ दो का मान देखो क्या है, एफ ऑफ दो का मान है चार, तो ये हो जाएगा जी ऑफ चार, और जी ऑफ चार का मान कितना है मेरे पास सात, तो ये भी सात आ गया, ठीक है। इसी प्रकार मैंने जी ओ एफ ऑफ तीन निकाला तो ये हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ तीन के बराबर। अब एफ ऑफ तीन का मान कितना है नौ, तो ये हो जाएगा जी ऑफ नौ के बराबर। अब जी ऑफ नौ का मान कितना है, जी ऑफ नौ का मान है उन्नीस, तो ये हो गया उन्नीस के बराबर, ठीक है।
इसी प्रकार से जी ओ एफ ऑफ चार निकाला तो ये हो गया जी ऑफ एफ ऑफ चार, एफ ऑफ चार का मान सोलह है तो ये हो गया जी ऑफ सोलह और जी ऑफ सोलह का मान है उन्नीस, तो ये भी उन्नीस आ गया। इसका मतलब जब मैंने गॉफ के अंदर एक डाला तो सात मिला, दो डाला तो सात मिला, तीन डाला तो उन्नीस मिला, चार डाला तो उन्नीस मिला। ठीक है बच्चों, तो ये आपका हो जाएगा जी ओ एफ। ठीक है, ये हो जाएगा बच्चों आपका जी ओ एफ। ओके, तो इस तरीके से आप फलनों का संयोजन करते हो, एक सात दो सात तीन उन्नीस चार उन्नीस। ठीक है, ओके, ठीक है भाई। अच्छा, अब बच्चों हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। इसमें हमें एफ ओ जी ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो फिर से पहले एक समुच्चय ए है, फिर एक समुच्चय बी है। देखो एक तीन चार, ठीक है, यहां पर है एक दो पांच और छह। अब मान लो एक समुच्चय मैं यहां पे लिख देता हूं, ठीक है, एक दो पांच, ओके। ये मान लो मेरे पास समुच्चय बी है, ये समुच्चय सी है। तो पहले देखो समुच्चय बी से ए में एक संबंध, एक फलन जी परिभाषित है, एक दो पांच से एक तीन चार में, ठीक है। फिर एक तीन चार से एक दो पांच छह में एक फलन एफ परिभाषित है। तो कुछ इस प्रकार से परिभाषित है, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर जो एफ का प्रांत है वो जी के सहप्रांत के बराबर है, इसका मतलब एफ ओ जी परिभाषित होगा। और कहां से कहां में परिभाषित होगा, कहां से कहां में बच्चों परिभाषित होगा, जी के प्रांत से लेकर एफ के सहप्रांत तक। तो जी का प्रांत क्या है, समुच्चय बी, यहां से लेकर एफ का सहप्रांत क्या है, समुच्चय सी, तो बी से सी में परिभाषित होगा, ठीक है। अब क्या होगा ध्यान से देखना। तो बच्चों यहां पर देखो कनेक्शन क्या है हमारे पास। तो देखो एक डालने पर दो मिला, एफ के अंदर मैंने एक डाला तो मुझे दो मिल गया, ठीक है भाई। तीन डाला तो पांच मिल गया, चार डाला तो एक मिल गया, ओके। जी में एक डाला तो तीन मिल गया, दो डाला तो तीन मिल गया, पांच डाला तो एक मिल गया। तो ये बच्चों हमारे पास में कनेक्शन हो गए एफ और जी दोनों के, ठीक है। अब हमें ज्ञात करना है एफ ओ जी जो कि बी से सी में परिभाषित है, ठीक है। तो यहां पर देखो जब मैंने एक डाला तो एक डालने पर इसने दिया मुझे तीन और इस तीन ने मुझे दे दिया पांच। तो इसका मतलब जब मैं एक डाल रहा हूं मुझे क्या मिल रहा है, पांच मिल रहा है। तो यहां पर देखो मैंने समुच्चय बी बनाया, यहां पर मैंने समुच्चय सी बनाया, यहां पर है एक दो पांच, यहां पर है एक दो पांच और छह। जब मैंने एक डाला मुझे क्या मिल रहा है, पांच। तो एक का कनेक्शन किसके साथ है, एक का कनेक्शन है पांच के साथ, ठीक है। ऐसे जब मैंने दो डाला यहां पर तीन मिला, यहां तीन से फिर पांच मिल गया, तो दो डालने पर भी मुझे पांच ही मिल रहा है।
पांच डाला मैंने तो पांच डालने पर यहां पर एक मिल रहा है, यहां पर दो मिल रहा है, तो इसका मतलब पांच डालने पर मुझे दो मिलेगा। तो ये हो जाएगा आपका एफ ओ जी। ओके बच्चों, ये आपका एफ ओ जी हो जाएगा। अच्छा, यदि हम इसे दूसरे तरीके से करते तो कैसे करते? देखो एफ ओ जी कहां से कहां में परिभाषित है? समुच्चय बी से समुच्चय सी में परिभाषित है। अब बी क्या है आपका? बी समुच्चय है बच्चों आपका एक दो पांच, ये आपका बी समुच्चय। तो सबसे पहले हम निकालेंगे एफ ओ जी ऑफ एक। अभी हो जाएगा एफ ऑफ जी ऑफ एक के बराबर। अब जी ऑफ एक देखो क्या है, जी ऑफ एक है आपके पास तीन के बराबर, तो ये हो गया एफ ऑफ तीन, और एफ ऑफ तीन किसके बराबर है? पांच के, तो ये बराबर आ गया पांच के। ऐसे हमने निकाला एफ ओ जी ऑफ दो, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ जी ऑफ दो के बराबर। अब जी ऑफ दो देखो कितना है, ये तीन है, तो ये हो गया एफ ऑफ तीन के बराबर। अब ये भी पांच हो जाएगा, ठीक है। फिर हमने निकाला एफ ओ जी ऑफ पांच, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ जी ऑफ पांच के बराबर। अब देखो पांच का कनेक्शन किसके साथ है, एक के साथ, तो ये हो गया एफ ऑफ एक। अब एफ ऑफ एक का मान कितना है, दो है, तो ये आ गया दो। तो इस तरीके से हमने एफ ओ जी ज्ञात कर लिया, एक पांच, दो पांच और पांच दो, ठीक है। अच्छा, नौ का कनेक्शन बारह के साथ है, उन्नीस के साथ नहीं। कहां बेटा, नौ का कनेक्शन उन्नीस के साथ है, बारह के साथ नहीं है। मनोज बेटा आपने कुछ गलत देख लिया है, नौ का कनेक्शन उन्नीस के साथ है, बारह के साथ नहीं है, ठीक है। ठीक है बच्चों, अब देखो अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों आपका कि एफ एक फंक्शन है जो कि कहां से कहां में परिभाषित है, आर से आर में, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में परिभाषित है, और एफ ऑफ एक्स दिया गया है कॉस एक्स के बराबर। एक दूसरा फलन जी है, ये भी आर से आर में परिभाषित है, तथा जी ऑफ एक्स बराबर है तीन एक्स स्क्वायर के। अब आपको जी ओ एफ और एफ ओ जी ज्ञात करना है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं जी ओ एफ ऑफ एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, जी ऑफ एफ ऑफ एक्स हो जाएगा। अब पहले ये देखो कि क्या ये परिभाषित है या नहीं। तो देखो इसको परिभाषित होने के लिए जी के प्रांत को एफ के सहप्रांत के बराबर होना पड़ेगा। जी का प्रांत आर है, एफ का सहप्रांत आर, तो बराबर है, तो इसका मतलब परिभाषित तो है, ठीक है। अब कहां से कहां में बच्चों परिभाषित होगा, तो ये परिभाषित होगा एफ के प्रांत से जी के सहप्रांत में, ठीक है। तो इसका मतलब ये आर से आर में ही परिभाषित होगा, और क्या होगा, g of f of x के बराबर होगा। अब देखो एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स है हमारे पास कॉस एक्स, तो ये हो जाएगा जी ऑफ कॉस एक्स।
अब ये देखो क्या होगा, जी ऑफ एक्स है बच्चों तीन एक्स स्क्वायर। अब यहां पर आपको एक्स की जगह पर कॉस एक्स रखना है, तो हो गया तीन कॉस एक्स का स्क्वायर, मतलब क्या हो गया ये तीन कॉस स्क्वायर एक्स हो गया। ये आ गया आपके पास जी ओ एफ। अब बात करते हैं हम F O G of X की, तो ये हो जाएगा F of G of X. क्या ये परिभाषित है, पहले ये चेक कर लो, तो बिल्कुल परिभाषित है। देखो जी का प्रांत, सॉरी एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर है, तो ये परिभाषित है। और कहां से कहां में परिभाषित होगा, आर से आर में, जी के प्रांत से एफ के सहप्रांत में, ठीक है। बराबर किसके होगा, F of G of X के। अब देखो जी ऑफ एक्स क्या है, जी ऑफ एक्स है बच्चों हमारे पास तीन एक्स स्क्वायर, तो हो गया एफ ऑफ तीन एक्स स्क्वायर। अब हमें एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पर तीन एक्स स्क्वायर रखना है, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स की जगह पर तीन एक्स स्क्वायर रखा, तो ये हो गया कॉस तीन एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपके पास एफ ओ जी आ गया, ठीक है। तो ये रहा बच्चों आपका एफ ओ जी और ये रहा आपका जी ओ एफ। ये हमें ज्ञात करना था, ये हमने ज्ञात कर लिया, ठीक है। अब हमें सिद्ध करना है कि F O G G O F बराबर नहीं है। तो देखो यार बराबर है क्या, ये तीन कॉस स्क्वायर एक्स है, वो है कॉस थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये दोनों बराबर नहीं है। तो G O F not equal to F O G. और ये बात बच्चों आपको याद रखनी है कि सामान्यतः फलनों का संयोजन क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता है। ओके, क्लियर प्रत्येक बच्चे को ये वाली चीज, बहुत अच्छे। अब बच्चों हम चलते हैं आज की सेकंड क्विज पर, तो सभी बच्चे इसका आंसर बताएंगे मुझे। ये रही बच्चों आपकी क्विज। मान लीजिए आपके पास कोई फलन f है जो कि r से r में परिभाषित है, f of x बराबर आपके पास sin x दिया गया है, g r से r में एक फलन है, g of x बराबर एक्स स्क्वायर दिया गया है, तो आपको f o g ज्ञात करना है, क्या होगा। तो बताइए बच्चों f o g क्या होगा, f o g के बारे में मुझे बताइए। एफ ओ जी के बारे में बताइए बच्चों मुझे। बच्चों इस सेशन को लाइक भी करते रहिए, इस सेशन को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए इस सेशन को, ठीक है बच्चों। आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखो हमें क्या ज्ञात करना है, एफ ओ जी ज्ञात करना है, ठीक है। तो एफ ऑफ जी ये हो जाएगा F of G of X के बराबर। अब जी ऑफ एक्स क्या है आपका, जी ऑफ एक्स आपके पास एक्स स्क्वायर है, तो हो गया एफ ऑफ एक्स स्क्वायर के बराबर। अब एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रख दो एफ ऑफ एक्स में, तो ये हो जाएगा साइन एक्स स्क्वायर। तो कौन सा विकल्प सही है, सी विकल्प बच्चों आपका सही होगा, साइन एक्स स्क्वायर सही होगा। तो काफी सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, ऋतु, सत्यम, प्रतिमा, जतिन, शुभम, मनोज, सभी का आंसर सही है। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे।
सारा क्लियर हो गया? ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर। लास्ट क्वेश्चन है, मान लीजिए कि एफ जी और एच आर से आर में दिए गए फलन है, तो हमें सिद्ध करना है पहले कि F plus G O H बराबर होता है F O H plus G O H के, तथा एफ गुणा जी ओ एच बराबर होता है एफ ओ एच गुणा जी ओ एच के। तो बच्चों इससे पहले मैं आपको क्लास इलेवेंथ का थोड़ा रिवीजन करा देता हूं कि F plus G of X होता क्या है। ये होता है F of X plus G of X के बराबर, और एफ गुणा जी ऑफ एक्स बराबर होता है एफ ऑफ एक्स गुणा जी ऑफ एक्स के बराबर। ठीक है, अब ये आसानी से हो जाएंगे। कैसे? देखो हमारे पास क्या है, F plus G O H ये है, तो ये क्या होगा, ये हमारे पास हो जाएगा F plus G of H of X हो जाएगा। ठीक है, अब देखो इस परिभाषा से यदि हम बात करें तो हो जाएगा F of H of X plus G of H of X के बराबर। अब ये क्या होगा, ये होगा आपके पास में F O H plus G O H. देखो यही सिद्ध करना था, F O H plus G O H, तो ये हमारा सिद्ध हो गया। अगले वाले को देखो, यहां पर है एफ गुणा जी ओ एच, इसको मैं बच्चों लिख सकता हूं एफ गुणा G of H of X, इस तरीके से लिख सकता हूं। अब फिर से यहां पर देखो एक्स की जगह पर एच ऑफ एक्स है तो एक्स की जगह एच ऑफ एक्स कर दो, तो हो गया F of H of X गुणा g of H of X, ये मेरे पास हो जाएगा। ठीक है, अब ये क्या हो गया, एफ ओ एच गुणा जी ओ एच। देखो यही सिद्ध करना था क्या, एफ ओ एच गुणा जी ओ एच, तो ये हमने सिद्ध कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों आपका ये वाला प्रश्न भी यहाँ पर समाप्त होता है। अब चलते हैं बच्चों हम आज की तीसरी क्विज पर। तो ये रही आपकी तीसरी क्विज, इसका मुझे आंसर बताइए। जी ओ एफ ऑफ तीन बटे दो का मान बताना है। यदि एफ ऑफ एक्स बराबर दो एक्स माइनस एक बटे दो है और जी ऑफ एक्स बराबर एक्स प्लस दो है, तो इसका आंसर बताइए बच्चों मुझे जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी बच्चों इसका आंसर बताइए, फिर हम आज की क्लास को समाप्त करेंगे। बच्चे बी आंसर बता रहे हैं, अच्छा पुरानी क्विज का बता रहे हैं अभी। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखो इसका आंसर क्या होगा, हमें क्या निकालना है, जी ओ एफ ऑफ तीन बटे दो, तो ये क्या होगा, जी ऑफ एफ ऑफ तीन बटे दो के बराबर हो जाएगा। अब पहले आप एफ ऑफ तीन बटे दो ज्ञात करो, तो एक्स की जगह पर तीन बटे दो रख दो, तो ये हो गया दो गुणा तीन बटे दो माइनस एक बटे दो, यहां से ये गया तो तीन माइनस एक बटे दो, दो बटे दो तो ये आ गया एक के बराबर। तो इसका मतलब ये क्या बन जाएगा, जी ऑफ एक बन जाएगा। अब यहाँ पर जब आप एक रखोगे ये हो जाएगा एक प्लस दो बराबर में तीन। तो हमारा आंसर क्या आया, तीन आया। तो कोई सा विकल्प यहाँ पे सही दिख रहा है क्या आपको? कोई सा विकल्प बच्चों आपको क्या यहाँ पर सही दिख रहा है? तो यहाँ पर देखो कोई भी विकल्प हमें सही नहीं दिख रहा, तो डी विकल्प हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे बच्चों आपकी आज की क्विज के दोनों प्रश्नों के उत्तर। अब आज की क्लास में हमने फलनों का संयोजन पढ़ा और उस पर आधारित काफी सारे क्वेश्चन डिस्कस किए। अब बच्चों बात करें इस अध्याय की, तो देखो इस अध्याय में सबसे पहले हमने जाना था समुच्चय के बारे में, और समुच्चय में जितना आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था और जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट था उसका हमने रिवीजन किया था। इसके पश्चात हमने संबंध के बारे में जाना कि समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल क्या होता है, संबंध क्या होता है, संबंध का प्रांत, सहप्रांत, परिसर क्या होते हैं। उसके बाद फिर हमने इस अध्याय के पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक संबंधों के प्रकारों के बारे में जाना, जहां पर हमने भिन्न भिन्न प्रकारों के संबंध देखे थे। इसके बाद बच्चों हमने फलन पढ़ा, जिसमें सबसे पहले हमने ये जाना कि फलन क्या होता है, फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर कैसे ज्ञात करते हैं। उसके बाद फलनों के प्रकार देखे हमने, और फलनों के प्रकार हमने चार देखे, एक एक ही, बहु एक एक ही, आच्छादक और अंत्यक्षेपी, ठीक है। उसके बाद बच्चों हमने फलनों का संयोजन देखा, ठीक है। और आज की क्लास में हम प्रतिलोम फलन अर्थात व्युत्क्रमणीय फलन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक टॉपिक और बच जाता है आपका द्विआधारी संक्रियाएं, इसे हम आगे आने वाली क्लासेज में देखेंगे। समुच्चय यानी सेट्स। बेटा दो तीन लेक्चर बाद न्यू चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, ओके। अब बच्चों आज की क्लास में हम लोग फलनों के संयोजन पर आधारित क्वेश्चन करने वाले हैं, प्रतिलोम फलन देखने वाले हैं और फलनों के प्रतिलोम पर आधारित प्रश्न देखने वाले हैं। तो चलिए बच्चों अब स्टार्ट करते हैं आपकी आज की क्लास को, और आज की क्लास को हम आरंभ करते हैं क्विज के द्वारा, ठीक है। देखो आज की क्लास में हम काफी सारे क्विज करने वाले हैं, तो आपको बहुत मजा आएगा आज की क्लास में, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो ये रही आपकी पहली क्विज, इसका आंसर बताइए मुझे। यदि एफ आर से आर में कोई फलन है तथा एफ ऑफ एक्स बराबर तीन माइनस एक्स की घात तीन और इस पूरे घात एक बटे तीन है, तो आपको F O F of X बताना है क्या होगा। बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा।
बेटा डेली मैं नौ दस बजे लाइव आता हूं, दस से ग्यारह होती है लाइव क्लास। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने डी बताया है और कुछ ने बी बताया, कुछ ने ए बताया। जो करेक्ट आंसर है वो सबने बहुत कम बताया, ठीक है। किसी किसी बच्चे ने ही सही आंसर बताया, एक बच्चे का आंसर सही है। क्यों भाई, क्या दिक्कत हो गई, क्या दिक्कत हो गई? दो बच्चों का आंसर सही है। देखो अब ध्यान से देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था बच्चों ये। देखो हमें एफ ऑफ एक्स दिया गया, ये हमें ज्ञात क्या करना है, F O F of X. तो देखो ये हो गया F of F of X, ये हो गया हमारे पास F O F of X, ठीक है, एफ ऑफ एक्स, ठीक है। अब यहां पर देखो हमें एफ ऑफ एक्स क्या दिया गया है, ये दिया गया है, तो ये हो गया f of three minus x cube और इस पूरे की घात एक बटे तीन, ठीक है। अब थोड़ी देर के लिए मान लो कि ये आपके पास में y है, ठीक है, तो आपको एफ ऑफ वाई ज्ञात करना है। अब एफ ऑफ एक्स ये है तो यहां पर x की जगह पर y रख दो, तो ये हो गया तीन माइनस वाई की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन हो जाएगा। अब मुझे क्या चाहिए, y की घात तीन, तो इसकी घात तीन निकालो। देखो हमने माना y बराबर है तीन माइनस एक्स क्यूब की घात एक बटे तीन। अब यदि हम y cube निकालें तो ये हो जाएगा थ्री माइनस में एक्स क्यूब, ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से थ्री माइनस वाई क्यूब बराबर हो जाएगा, देखो थ्री माइनस वाई क्यूब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three minus three plus x cube, अर्थात ये हो जाएगा एक्स की घात तीन के बराबर। थ्री माइनस वाई क्यूब हो जाएगा एक्स की घात तीन के बराबर। तो यहाँ पे मान रखेंगे, ये हो गया एक्स की घात तीन, इस पूरे की घात एक बटे तीन, तो क्या आ गया मेरे पास एक्स। इसका मतलब F O F of X क्या आ गया मेरे पास, एक्स आ गया। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, सी विकल्प। सी विकल्प बच्चों सही होगा, ठीक है। चलो एक बार फिर से मैं आपको बताता हूं, दोबारा समझिएगा। देखो हमें निकालना है F O F of X, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अब एफ ऑफ एक्स हमें क्या दिया गया है, तीन माइनस एक्स की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन, तो वो मैंने एफ ऑफ एक्स की जगह लिख दिया। अब यार ये थोड़ा भयानक चीज थी, इसको मैंने वाई मान लिया, ठीक है। तो y बराबर आ गया तीन माइनस एक्स की घात तीन की घात एक बटे तीन। अब मुझे चाहिए था एफ ऑफ वाई का मान, अब एफ ऑफ वाई क्या हो जाएगा भाई, एफ ऑफ एक्स ये है तो एफ ऑफ वाई ज्ञात करना है तो एक्स को वाई से प्रतिस्थापित कर दो, तो एफ ऑफ वाई हो गया तीन माइनस वाई की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन के बराबर, ठीक है। अब बच्चों यहां पर हमने देखा कि y की घात तीन बराबर आ जाएगा तीन माइनस एक्स की घात तीन, तो यहां से तीन माइनस वाई की घात तीन बराबर हो जाएगा x की घात तीन के, ठीक है। अच्छा, अब इस मान को मैंने यहाँ पे रखा तो हो गया x की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन, घात से घात कट गई तो क्या रह गया केवल x, ठीक है। राइट साइड में तीन कैसे आया बेटा, मैंने तीन में से y cube को घटाया है। देखो मैंने तीन में से y cube को घटाया, तीन माइनस वाई क्यूब मैंने निकाला क्योंकि मुझे यहां पर तीन माइनस वाई क्यूब चाहिए था, ठीक है। तो मैंने तीन माइनस वाई क्यूब निकाला तो वो एक्स क्यूब आया, ठीक है बेटा। आगे सही बच्चों को समझ में आ गया बच्चों समझ में? सही बच्चे थम्स अप करेंगे मुझे ताकि मुझे पता लग सके कि आपको ये समझ में आ गया है। क्या एक बार और रिपीट करने की जरूरत है? क्लियर है? नहीं आया समझ में? चलो एक बार फिर से बताता हूं। देखो बच्चों हमें निकालना है F O F of X. अब मैंने आपको पिछली क्लास में फलनों का संयोजन बताया था, वहां पर मैंने आपको बताया था कि जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर होता है G of F of X के। सेम ऐसे ही F O F of X बराबर हो जाएगा F of F of X के। अब यहां पर बच्चों मैंने एफ ऑफ एक्स का मान रखा, एफ ऑफ एक्स क्या दिया गया था मुझे, ये दिया गया था, तो ये मैंने यहां पे लिख दिया। इसका मतलब मुझे एफ ऑफ तीन माइनस एक्स की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन, इसका मान ज्ञात करना है। अब यार ये थोड़ा जटिल लग रहा था, मैंने इसको मान लिया y, तो मैंने माना y बराबर है तीन माइनस एक्स की घात तीन और इस पूरे की घात एक बटे तीन के बराबर, ठीक है। अर्थात अब मुझे एफ ऑफ वाई निकालना था। अब एफ ऑफ एक्स मुझे ये दिया गया है तो एफ ऑफ वाई क्या हो जाएगा, एक्स की जगह पर वाई डाल दो, तो यहां पर वाई डाल दिया तो ये मेरे पास बन गया एफ ऑफ वाई, ठीक है। अच्छा, अब मैंने यहां पर देखा कि y बराबर ये है, मुझे चाहिए था y की घात तीन, तो मैंने y की घात तीन निकाला, तो y की घात तीन बराबर हो गया तीन माइनस एक्स क्यूब। मैंने दोनों पक्षों में घन कर दिया, ठीक है, तो ये मेरे पास आ गया। अब मुझे चाहिए था तीन माइनस वाई क्यूब, तो मैंने तीन में से वाई क्यूब को घटाया, तो मेरे पास आ गया तीन माइनस तीन minus minus plus X cube, तीन से तीन कट गया तो यहां पर आ गया केवल एक्स क्यूब, ठीक है। यहां पर मैंने मान रखा, अब तीन से तीन कट गया तो क्या रह गया केवल एक्स, तो F O F of X क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा।
ओके अंजलि बेटा समझ में आ गया? अब समझ में आ गया बच्चों? अब आपको सचिन बेटा समझ में आ गया? सोनू समझ में आ गया? क्लियर है प्रत्येक बच्चे को अब? ठीक है, ओके, ठीक है, ठीक है। अब बच्चों जैसा कि हमने पिछली क्लास में देखा था फलनों का संयोजन। अब फलनों का संयोजन क्या होता है? देखो मैंने आपको बताया कि यदि हमारे पास कोई फलन हो एफ ऑफ एक्स, ठीक है, जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित हो, और एक दूसरा फलन हो जी ऑफ एक्स जो कि समुच्चय सी से समुच्चय डी में परिभाषित हो, ठीक है, तो इनका फलनों का संयोजन होता है, एक तो होता है एफ ओ जी और एक होता है जी ओ एफ, ठीक है, ओके। अब एफ ओ जी को परिभाषित होने के लिए सबसे पहले आया एफ, तो एफ का प्रांत, एफ का प्रांत बराबर होना चाहिए दूसरे वाले के सहप्रांत के, जी के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए। अर्थात यदि समुच्चय ए और समुच्चय डी बराबर हैं तो एफ ओ जी अस्तित्व में होगा। यदि बात करें जी ओ एफ की, तो जी ओ एफ के लिए जी का प्रांत बराबर बराबर होना चाहिए एफ के सहप्रांत के। अर्थात बच्चों जी का प्रांत यानी कि सी बराबर होना चाहिए ए के सहप्रांत अर्थात बी के, तो सी बराबर होना चाहिए बी के। अच्छा, अब ये परिभाषित कौन से समुच्चय से होते हैं? तो एफ ओ जी ये बच्चों आपका परिभाषित होगा समुच्चय सी से समुच्चय डी में। क्यों? क्योंकि देखो F O G of X का मतलब है F of G of X. अब यहां पर एक्स क्या है? एक्स यहां पर जी का प्रांत है, ठीक है, तो जी का प्रांत क्या है? सी, तो इसलिए सी से डी नहीं होगा, ये सी से अब देखो हमारे पास में ए डी आ गए, सी आ गया, क्या रह गया? केवल बी, तो सी से बी में ये परिभाषित होगा, ठीक है। ऐसे यदि हम जी ओ एफ की बात करें तो ये समुच्चय ए से समुच्चय डी में परिभाषित होगा। ओके बच्चों, तो ये होते हैं फलनों के संयोजन। अब मैंने आपको फलनों के संयोजन का निरूपण भी बताया था, जैसे कि यदि हमारे पास में F O G of X हो तो ये बराबर होता है F of G of X के, ठीक है। ऐसे ही यदि हमारे पास G O F of X हो तो ये बराबर होता है G of F of X के।
यदि हमारे पास F O F of X हो तो ये बराबर होता है F of F of X के। और यदि हमारे पास G O G of X हो तो ये बराबर होता है G of G of X के। ठीक है बच्चों, इसके बराबर होता है। बच्चों मैंने आपको काफी सारे क्वेश्चन भी कराए थे पिछले क्लास में, जैसे कि मान लो अभी मैं हम एक क्वेश्चन और देखते हैं। मान लो हमारे पास में एक फलन है एफ ऑफ एक्स जो कि समुच्चय आर से समुच्चय आर में परिभाषित है, ठीक है, और एफ ऑफ एक्स बराबर है मेरे पास में एक्स, ठीक है। अब एक दूसरा फलन है जी ऑफ एक्स, ये भी आपके समुच्चय आर से समुच्चय आर में परिभाषित है, ठीक है, तथा जी ऑफ एक्स बराबर है बच्चों आपका लॉग एक्स, लॉगरिथम Function है, लघुगणकीय फलन। लघुगणकीय फलन के बारे में आप ग्यारहवीं क्लास में पढ़ के आ चुके हो I think, है ना। तो लॉग एक्स है जी ऑफ एक्स, ठीक है। अच्छा, अब यदि बच्चों मैं बात करूं जी ओ एफ ऑफ एक्स की, तो देखो वो क्या होगा, ये बराबर हो जाएगा g of f of x के, ठीक है। अब देखो एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स आपके पास एक्स, तो ये हो गया जी ऑफ एक्स, और जी ऑफ एक्स क्या है लॉग एक्स, तो ये बराबर आ गया लॉग एक्स, ठीक है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर होता है लॉग एक्स के, ठीक है। अच्छा, अब यदि बात करूं बच्चों मैं F O G of X की, तो वो देखो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा F of G of X के बराबर। अब जी ऑफ एक्स क्या है लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ लॉग एक्स के बराबर, ठीक है। अब एफ ऑफ लॉग एक्स क्या हो जाएगा, देखो हमें एक्स की जगह पर लॉग एक्स रखना है, तो ये हो जाएगा लॉग एक्स के बराबर, ठीक है। तो इसका मतलब F O G of X क्या आया लॉग एक्स, और जी ओ एफ ऑफ एक्स भी क्या आया लॉग एक्स आया, ठीक है। अब बच्चे यहाँ पर सोच रहे होंगे कि सर क्या फिर एफ ओ जी और जी ओ एफ बराबर होते हैं, तो बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया कि ये बराबर नहीं होते, ठीक है। देखो इसको समझना है तो हम एक नया Function ले लेते हैं एफ वन एक्स बराबर में एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब मैंने ये चेंज कर दिया, ठीक है। अब यदि हम पहले F one G of X ज्ञात करें तो ये हो जाएगा F one of G of X. तो अब मेरे पास ये क्या होगा, जी ऑफ एक्स क्या लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा F one of log x.
तो अभी हो जाएगा लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, लॉग एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा। अच्छा बच्चों, यदि हम जी ओ एफ वन एक्स ज्ञात करें तो हो जाएगा g of f one of x. अब एफ वन ऑफ एक्स क्या है, एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया जी ऑफ एक्स स्क्वायर। अब जी ऑफ एक्स में एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रख दो तो ये हो जाएगा लॉग एक्स स्क्वायर। अब ये बच्चों दोनों बराबर नहीं है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि जरूरी नहीं है कि एफ ओ जी और जी ओ एफ बराबर हो, ठीक है बच्चों। एफ ओ जी और जी ओ एफ बराबर हो ये कोई जरूरी नहीं है। अब बच्चों हम लोग एक क्वेश्चन करते हैं, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन है, तीन फलन हमें दिए गए हैं एफ जी और एच, जहां पर एफ ऑफ एक्स बराबर है दो एक्स के, जी ऑफ वाई बराबर है तीन वाई प्लस चार के, तथा एच ऑफ जेड बराबर है साइन जेड के। आपको सिद्ध करना है कि H O of G O F बराबर होगा H O G O F के, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे इस प्रश्न को, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम निकालेंगे जी ओ एफ। तो देखो जी ओ एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा g of f of x के बराबर। अब एफ ऑफ एक्स क्या दिया गया हमें टू एक्स, तो ये हो जाएगा जी ऑफ टू एक्स के बराबर। अब देखो बच्चों हमें दिया गया है जी ऑफ वाई बराबर तीन वाई प्लस चार। अब यहां पर मुझे वाई की जगह पर दो एक्स रखना है, तो ये हो जाएगा तीन गुणा दो एक्स प्लस में चार। अब ये हो जाएगा छह एक्स प्लस में चार, तीन का मैंने गुणा कर दिया दो एक्स के साथ में, तो छह एक्स हो गया और ये प्लस का चार हो गया, ठीक है बच्चों। तो ये हमारे पास आ गया जी ओ एफ ऑफ एक्स, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गया, जी ओ एफ ओ एक्स आ गया। समझ में आया बच्चों आपको ये ये समझ में आ गया आपको? बताओ मुझे कैसे आया सिक्स एक्स प्लस फोर, आपको समझ में आया? समझ में आ गया? थम्स अप करो बच्चों सो that मुझे पता लग सके। ठीक है, बहुत अच्छे। अब हमें इसका एच के साथ में संयोजन करना है, तो देखो क्या हो जाएगा, H O G O F of x ये बराबर हो जाएगा आपके H of G O F of x के।
अब जी ओ एफ क्या आया हमारे पास? जी ओ एफ हमारे पास आया सिक्स एक्स प्लस फोर, तो हो गया h of six x plus four, ठीक है। अब एच वाला फलन है आपका एच ऑफ जेड बराबर साइन जेड। अब यहां पर जेड की जगह पर क्या है सिक्स एक्स प्लस फोर, तो ये हो जाएगा sine of six x plus में फोर। ओके, तो ये आपके पास आ गया H O of G O F. Okay बच्चों, इसे मैं समीकरण नंबर एक मान लेता हूं, ठीक है। अब मुझे इसको किसके बराबर सिद्ध करना है? एच ओ जी ओ एफ के, ठीक है। तो पहले हम लोग निकालते हैं एच ओ जी कि एच ओ जी क्या होगा। तो ध्यान से देखिएगा एच ओ जी क्या होगा, एच ओ जी बराबर हो जाएगा H of g of x के। अब जी ऑफ एक्स हमें क्या दिया गया है? जी ऑफ एक्स नहीं जी ऑफ वाई दिया गया है। देखो जी ऑफ एक्स क्या हो जाएगा तीन एक्स प्लस चार, जी ऑफ एक्स, वाई को एक्स से प्रतिस्थापित कर दो तो ये हो गया तीन एक्स प्लस में चार, तो ये हो गया एच ऑफ तीन एक्स प्लस में चार, ठीक है। अब ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा साइन ऑफ तीन एक्स प्लस में चार, ठीक है। ये आ गया एच ओ जी। अब हमें क्या चाहिए, H O G O F चाहिए, अर्थात ये हो जाएगा H O G of F of x. अब एफ ऑफ एक्स क्या है आपके पास, एफ ऑफ एक्स है दो एक्स, तो ये हो जाएगा एच ओ जी ऑफ दो एक्स। अब एच ओ जी क्या है आपके पास, एच ओ जी हमारे पास ये है, ठीक है। अब यहां पर हम एक्स की जगह पर दो एक्स रख देंगे तो ये हो जाएगा साइन ऑफ तीन गुणा दो एक्स प्लस में चार, क्योंकि साइन ऑफ तीन एक्स प्लस चार था ये, तो ये हो गया। अब ये हो गया साइन ऑफ छह एक्स प्लस में चार, इसे मैंने समीकरण नंबर दो मान लिया, तो हो गया H O G O F, ठीक है, ये हमारे पास बन गया। अब बच्चों ध्यान से देखो समीकरण एक और दो को, दोनों के आर एच एस बराबर है। अब यदि आर एच एस बराबर है तो एल एच एस भी बराबर होंगे, ठीक है। अंजलि बेटा स्कूल की टाइमिंग को हम देख लेंगे, ठीक है। तो यहां पर H O जी ओ एफ और जी ओ एच एफ बराबर है, एच ओ जी ओ एफ और H O जी ओ एफ बराबर है, बराबर है। तो हम लोग कह सकते हैं कि H O of G O F बराबर है H O जी ओ एफ के, ठीक है बच्चों। तो समीकरण एक और दो से हमने ये सिद्ध कर दिया। बच्चों आपको समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन? मुझे जल्दी से बताइए कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया।
बताओ बच्चों जल्दी से, मुझे नहीं आया, चलो एक बार फिर से देखते हैं। देखो हमें सिद्ध करना था H O of G O F बराबर H O G O F, ठीक है। अब सबसे पहले हमने निकाला जी ओ एफ, तो देखो जी ओ एफ क्या हो जाएगा, G of F of X हो जाएगा। अब एफ ऑफ एक्स हमें क्या दिया गया था, दो एक्स, तो ये हो गया जी ऑफ दो एक्स। अब बच्चों जी फलन हमें क्या दिया गया, जी फलन दिया गया हमें तीन वाई प्लस चार। मुझे चाहिए जी ऑफ टू एक्स, तो मुझे वाई की जगह पर दो एक्स रखना पड़ेगा, तो ये हो गया तीन गुणा वाई की जगह पर दो एक्स रखा तो दो एक्स प्लस में चार। अब ये हो गया तीन दूनी छह एक्स प्लस में चार, ये आ गया मेरे पास जी ओ एफ, ठीक है। अब मुझे इसका एच के साथ में संयोजन करना था, तो H O G O F of X बराबर हो जाएगा H of G O F of X. अब जी ओ एफ क्या आया, तीन एक्स छह एक्स प्लस चार, तो मैंने छह एक्स प्लस चार रख दिया। अब एच ऑफ जेड था साइन जेड, अब जेड की जगह पर मुझे क्या रखना है, छह एक्स प्लस चार, तो यहां पर मैंने छह एक्स प्लस चार रख दिया, ये आ गया। तो यहां तक आपको समझ में आया, समीकरण एक तक बच्चों को समझ में आ गया, समीकरण एक तक बच्चों आपको समझ में आ गया? बताइए सही बच्चे, श्रीकांत, शुभम, अंजलि, मनोज, बताओ बच्चों समीकरण एक तक समझ में आ गया? सोनू, रविशंकर, अभिलाषा, ऋतु, समझ में आ गया सही बच्चों को? ठीक है। अब देखो इसके बाद हमने निकाला एच ओ जी। अब एच ओ जी क्या हो जाएगा, H of G of X हो जाएगा। अब जी ऑफ वाई हमें दिया हुआ है तीन वाई प्लस चार, तो यहां से जी ऑफ एक्स बराबर हो जाएगा तीन एक्स प्लस चार, यहां पे मैंने रख दिया। अब एच ऑफ जेड है साइन जेड, तो यहां पर जेड की जगह पर मैंने तीन एक्स प्लस चार रखा, तो ये हो गया साइन तीन एक्स प्लस चार। ठीक है, क्लियर यहां तक? क्लियर बच्चों? बढ़िया। अब इसके बाद हमने निकालना था इसका एफ के साथ संयोजन, तो H O G of F of X हमें निकालना था। अब H O G F X कितना है, दो एक्स। अब हमारे पास जो एच ओ जी फलन आया उसमें हमने एक्स की जगह पर दो एक्स रख दिया, तो हमारे पास ये बन गया, तो ये आ गया साइन छह एक्स प्लस में चार। ठीक है बच्चों, तो समीकरण दो समझ में आ गया? अंजलि, शुभम समझ में आ गया समीकरण दो? पवन, अंशिका, श्रीकांत, क्लियर है? तो इस तरीके से समीकरण एक और दो से बच्चों हमारा ये सिद्ध हो गया। मनोज कुमार क्लियर है? बहुत अच्छे।
ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ भाई। अब हम चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मान लीजिए कोई फलन f है जो कि एक दो तीन से ए बी सी में एक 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 ही तथा आच्छादक फलन इस प्रकार है कि f of एक बराबर है ए के, f of दो बराबर है बी के, f of तीन बराबर है सी के। तो सिद्ध कीजिए कि फलन जी ए बी सी से एक दो तीन का एक ऐसा अस्तित्व है ताकि जी ओ एफ बराबर आई एक्स तथा एफ ओ जी बराबर में आई वाई हो, जहां पर एक्स एक दो तीन है, वाई ए बी सी है। ठीक है, तो यहां पर देखो हमें एफ क्या दिया गया है, एफ दिया गया हमें एक दो तीन से लेकर के ए बी सी तक, इस प्रकार से हमें दिया गया है। ठीक है, तो देखो मैं इसका तीर आरेख बनाता हूं। तीर आरेख कुछ इस प्रकार का बनेगा। ये है समुच्चय ए, ये मान लो समुच्चय बी है, इसमें एक दो तीन है, इसमें है ए बी और सी। ठीक है, अब देखो हमसे कहा गया है कि एफ ऑफ एक बराबर है ए के, मतलब एक का कनेक्शन किसके साथ है, एक के, ए के साथ। तो एक का कनेक्शन हो गया एक के साथ, दो का कनेक्शन बी के साथ है और तीन का कनेक्शन है सी के साथ। ठीक है, देखो क्लियरली हमें पता लग रहा है कि ये एक एक ही है और आच्छादक है। ठीक है, अच्छा अब हमें सिद्ध करना है कि फलन जी जो है वो जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर में आई एक्स है और एफ ओ जी बराबर में आई वाई है। ठीक है, ये हमें बच्चों यहां पर सिद्ध करना है। ठीक है, तो एफ तो आपका ये हो गया। अब यदि हम बात करें जी की, तो जी कहां से कहां में परिभाषित है, ए बी सी से वन टू थ्री में परिभाषित है। ठीक है, तो ए बी सी से वो वन टू थ्री में परिभाषित है। अब मान लो ये बी है, यहां पर फिर से ए समुच्चय आ गया एक दो और तीन। ठीक है बच्चों, अच्छा अब एफ एक एक ही और आच्छादक है। ठीक है, अच्छा जी के बारे में कुछ भी नहीं बोला हुआ। ठीक है, अब ध्यान से देखो, समझने की कोशिश करना बच्चों कि हमारे पास देखो ये सारी चीजों की जी कहां से कहां में परिभाषित है, एबीसी से वन टू थ्री में परिभाषित है, एबीसी से वन टू थ्री में परिभाषित है। ठीक है, ताकि जी ओ एफ बराबर हो आई एक्स के। अब पहले तो ये समझो कि आई एक्स क्या है। ये होता है बच्चों आपका तत्समक फलन, तत्समक फलन। अब तत्समक फलन क्या होता है, तो तत्समक फलन के बारे में बच्चों आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ के आ चुके हो। तो मैं आपको सबसे पहले यही बता देता हूं कि तत्समक फलन क्या होता है। कुछ बच्चों को याद भी होगा, कुछ को याद नहीं होगा, इसलिए मैं बता देता हूं कि तत्समक फलन क्या होता है। तो बच्चों एफ ऑफ एक्स बराबर यदि एक्स हो तो इसे हम तत्समक फलन कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, तत्समक फलन।
यदि एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स हो, यानी कि यदि हम फलन के अंदर जो भी डालें वही हमें मिले, जो भी हम इनपुट डालें वही की वही हमें आउटपुट मिल जाए, वही होता है बच्चों हमारा तत्समक फलन। अंग्रेजी में बोलते हैं आइडेंटिटी Function. ठीक है, नहीं पढ़ा है आपने तो कोई नहीं, मैंने आपको बता दिया कि तत्समक फलन होता है आपका एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स, ये आपका तत्समक फलन होता है। यदि बच्चों इसके प्रांत की बात करें तो इसका प्रांत होता है पूरा की पूरा आर, और परिसर भी इसका पूरा की पूरा आर होता है। ठीक है, तो ये होता है आपका तत्समक फलन। अब हमसे कहा गया है कि सिद्ध कीजिए कि फलन जी जो है वो इस प्रकार का फलन है कि जी ओ एफ बराबर है आई एक्स के, मतलब कि जी ओ एफ के अंदर मैं जो भी डालूँगा वही मुझे मिलेगा। ठीक है, तो पहले तो हम ये देखते हैं कि जी ओ एफ परिभाषित कहां से कहां में होगा। तो जी ओ एफ ये परिभाषित होगा आपके समुच्चय ए से समुच्चय ए में। जी ओ एफ कहां से कहां में परिभाषित होगा? समुच्चय ए से समुच्चय ए में परिभाषित होगा। क्यों? इसलिए क्योंकि यहां पर देखो जी का जो प्रांत है वो एफ के सहप्रांत के बराबर है। जी का प्रांत जो है बी, देखो ये तो है एफ, अब यहां पर एक फलन जी है, ठीक है, तो जी का जो प्रांत है वो एफ के सहप्रांत के बराबर है, तो जी ओ एफ समुच्चय ए से समुच्चय ए में परिभाषित हो जाएगा। ठीक है भाई, ओके। अब यहां पर आगे कहा गया है कि एक्स ये है और वाई ये है, ठीक है, कोई नहीं, मतलब यहां पर एक्स और वाई माने जो हमने ए और बी मान रखे हैं। ठीक है, तो चाहे तो आप यहां पर ए बी कर रहे हो या फिर एक्स वाई कर लो, बात बराबर है। ठीक है, अच्छा ओके, क्लियर है यहां तक। अच्छा, अब यहां पर देखो जी ओ एफ समुच्चय ए से समुच्चय ए में परिभाषित है। अब समुच्चय ए में क्या है? एक, दो और तीन, इधर भी एक और दो और तीन। ठीक है, अब हमसे कहा गया है कि जी ओ एफ जो है वो क्या है? तत्समक फलन है। कैसा फलन है? तत्समक फलन। तो इसका मतलब एक का एक के साथ संबंध होगा, दो का दो के साथ होगा, तीन का तीन के साथ संबंध होगा। ठीक है, तो ए का हो जाएगा हमारे पास एक के साथ संबंध, बी का हो जाएगा दो के साथ संबंध, सी का हो जाएगा तीन के साथ संबंध। तो देखो एक का एक के साथ आया, दो का दो के साथ आ गया, तीन का तीन के साथ आ गया। ठीक है, तो यहां पर हमारे पास जी ओ एफ क्या बन गया? आई ए बन गया। जो हम डाल रहे हैं वही हमें मिल रहा है। ठीक है, अच्छा, अब यदि हम एफ ओ जी की बात करें तो ये कहां से कहां में परिभाषित होगा?
एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, तो एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर है, ठीक है। अब परिभाषित कहां से कहां में होगा? ये होगा बच्चों आपका बी से बी के अंतर्गत, ठीक है, मतलब ए बी सी से ए बी सी के अंतर्गत ही होगा। ओके, अब ए डालोगे ए मिलेगा, बी डालोगे बी मिलेगा, सी डालोगे सी मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब एफ ओ जी बराबर हो जाएगा आई बी के। ओके, और देखो यही तो हमें यहां पर दर्शाना था कि जी ओ एफ बराबर हो आई एक्स के और एफ ओ जी बराबर हो आई वाई, यानी कि आई ए और आई बी के बराबर हो, ठीक है। तो ये बच्चों हमने यहां पर दर्शा दिया। ओके, क्लियर। अच्छा, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न बच्चों आपका ये है, यहां पर एफ ऑफ एक्स आपको ये दिया गया है, जी ऑफ एक्स ये दिया गया है, आपको सिद्ध करना है एफ ओ जी बराबर में आई ए, ठीक है। तो यहां पर देखो एफ ऑफ एक्स क्या है, तीन एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस सात, ठीक है। और एफ कहां से कहां में परिभाषित है, आर माइनस सात बटे पांच से लेकर के आर माइनस तीन बटे पांच तक यहां में परिभाषित है। और जी ऑफ एक्स क्या दिया गया है, जी ऑफ एक्स हमें दिया गया है सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन, ये हमें जी ऑफ एक्स दिया गया है, ठीक है। और जी कहां से कहां में परिभाषित है, ये परिभाषित है आर माइनस, ठीक है, आर माइनस सात बटे पांच से, एक बार देखना जी ऑफ एक्स द्वारा प्रदत्त है, ठीक है, सिद्ध कीजिए F O G G of इस प्रकार है, ठीक है। ए तो है आर माइनस तीन बटे पांच, बी है आर माइनस सात बटे पांच, ठीक है, ठीक है बच्चों। तो अभी जी के बारे में कुछ नहीं बोला क्या, ए और बी पता समझ गए, ठीक है, छोड़ो। I think ये आर माइनस तीन बटे पांच से आर माइनस सात बटे पांच में परिभाषित होगा। मैं लिख देता हूं, जी जो होगा वो आर माइनस तीन बटे पांच से आर माइनस सात बटे पांच में परिभाषित होगा, ठीक है। आप चाहो तो चेक भी कर सकते हो। इसका प्रांत जो आएगा ना आर माइनस तीन बटे पांच होगा, ठीक है। ओके बच्चों, तो ये आपको एफ और जी दो फलन दिए हुए। अब पहले मुझे निकालना है एफ ओ जी। तो पहले ये देखो कि क्या एफ ओ जी परिभाषित है।
तो परिभाषित होने के लिए जरूरी है एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर हो। तो एफ का प्रांत ये है, जी का सहप्रांत ये है। अच्छा, आर माइनस सात बटे पांच ये दिया गया बी और ये दिया गया ए, तो इसका मतलब एफ जो है वो तो बी से ए में परिभाषित है और जी जो है वो ए से बी में परिभाषित है। तो यहां पर देखो बी और बी बराबर आ गए, इसका मतलब एफ ओ जी परिभाषित होगा और कहां से कहां में, ए से ए में परिभाषित होगा। अब होगा क्या, तो f of g of x के बराबर हो जाएगा ये। अभी हो जाएगा f of g of x क्या है, सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन, ये है आपका जी ऑफ एक्स। अब एफ ऑफ एक्स बच्चों हमारा ये है। अब यहां पर हम एक्स की जगह पर ये डालेंगे तो देखो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा तीन गुणा एक्स की जगह पर सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन प्लस चार बटे यहां हो जाएगा पांच गुणा सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन और ये हो जाएगा माइनस का सात। ठीक है, इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखो तीन का गुणा करेंगे, सात तीन इक्कीस एक्स प्लस बारह, लघुत्तम ले लिया पांच एक्स माइनस तीन, तो हो गया बीस एक्स माइनस बारह बटे यहां पर हो जाएगा ये पैंतीस एक्स प्लस बीस, यहां पर माइनस का पैंतीस एक्स प्लस में इक्कीस, ये हो जाएगा। पांच एक्स माइनस तीन से पांच एक्स माइनस तीन खत्म हो जाएंगे। यहां देखो बारह से बारह गए, पैंतीस एक्स से माइनस के पैंतीस एक्स चले गए, तो इक्कीस और बीस इकतालीस एक्स बटे इक्कीस और बीस इकतालीस, इकतालीस से इकतालीस चला गया, क्या आ गया हमारे पास, एक्स आ गया। तो इसका मतलब F O g of x बराबर आ गया एक्स के। और हम जानते हैं यदि कोई फलन एक्स के बराबर हो तो वो क्या होता है, तत्समक फलन होता है। यदि कोई फलन एक्स के बराबर हो तो वो तत्समक फलन होता है। तो एफ ओ जी बराबर हो जाएगा आई। अब ये आई भी कौन सा होगा, कहां से कहां में परिभाषित है, ए से ए में, तो आई ए हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से एफ ओ जी निकल के आ गया। देखो बिल्कुल सिंपल है, हम एफ ओ जी और जी ओ एफ निकाल रहे हैं जो कि हमें प्रश्न में पूछा गया। ठीक है, तो एफ ओ जी निकल गया, अब निकालते हैं जी ओ एफ। अभी हो जाएगा g of f of x के बराबर, तो ये हो जाएगा g of f of x हमें क्या दिया गया है, एफ ऑफ एक्स हमें दिया गया है तीन एक्स प्लस चार बटे पाँच एक्स माइनस सात, तो ये हो गया। अब इसको हम जी के अंदर रखेंगे, तो जी क्या है हमारे पास, जी है सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन, तो एक्स की जगह पर तीन एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस सात रख दो, तो हो गया सात गुणा तीन एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस सात प्लस चार बटे पांच गुणा तीन एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस सात माइनस सात हो जाएगा। ठीक है, एक्स की जगह पर मैंने तीन एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस सात रख दिया, माइनस तीन है, सॉरी यहां पर ये माइनस तीन है। सात एक्स प्लस चार बटे पांच एक्स माइनस तीन था ना, तो ये हमने मान रख दिया। अब यहां पर फिर से सरल सरल करेंगे इसको, तो इक्कीस एक्स प्लस अट्ठाईस प्लस बीस एक्स माइनस अट्ठाईस बटे यहां हो जाएगा पंद्रह एक्स प्लस बीस माइनस पंद्रह एक्स प्लस इक्कीस। तो यहां पर भी देखो अट्ठाईस से अट्ठाईस गया, पंद्रह से पंद्रह गया, तो आ गया इकतालीस एक्स बटे इकतालीस, तो ये आ गया हमारे पास एक्स के बराबर। ठीक है, अब पहले ये देखो जी ओ एफ परिभाषित कहां से कहां में होगा, तो जी ओ एफ बच्चों आपका परिभाषित होगा कहां से कहां में, एफ के प्रांत से जी के सहप्रांत में। तो एफ का प्रांत क्या है बी, और जी का सहप्रांत क्या है बी, तो ये बी से बी में परिभाषित होगा। अब इसका मतलब जी ओ एफ बराबर आ गया आई बी के, और देखो यही तो हमें दर्शाना था कि F O ji I A के बराबर हो, जी ओ एफ आई बी के बराबर हो, तो ये बच्चों हमने यहां पर दर्शा दिया। ओके बच्चों, तो इस तरीके से आपको इस प्रश्न को हल करना था। अब बच्चों बात करें इस अध्याय की, तो देखो इस अध्याय के आरंभ में हमने समुच्चय के बारे में जाना कि समुच्चय क्या होता है। अब समुच्चय को बच्चों आप लोग ग्यारहवीं क्लास में पढ़ के आ चुके थे, यहां पर मैंने उसका क्विक रिवीजन कराया था। ठीक है, Chemistry की क्लास कब होगी बेटा? Chemistry की क्लास सुबह नौ बजे होती है, इस क्लास से पहले Chemistry की ही क्लास होती है। हाँ प्रतिमा बेटा, आप भी लास्ट तक बने रहते हो हमारे साथ, मुझे पता है। राजस्थानी गर्ल हेलो। ठीक है, इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में जाना। अब संबंध में मैंने आपको सबसे पहले समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल बताया, उसके पश्चात संबंध क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको संबंध का प्रांत, सहप्रांत और परिसर निकालना सिखाया, और फिर उसके बाद बच्चों मैंने आपको संबंधों के प्रकार बताए थे। अब मैंने यहां पर आपको काफी सारे संबंधों के प्रकार बताए, जैसे रिक्त संबंध क्या होता है, सार्वत्रिक संबंध क्या होता है, तत्समक संबंध क्या होता है, स्वतुल्य, सममित, संक्रामक, तुल्यता संबंध, प्रतिसमित संबंध, तो ऐसे काफी सारे हमने संबंधों के प्रकार बताए।
हाँ बेटा, मेरी कृपा जरूर रहेगी, बाकी आप सभी की मेहनत रहेगी। यदि आपने मेरे साथ मिलकर के मेहनत की तो डेफिनेटली बच्चों आप भी मेरिट लिस्ट में आओगे, ठीक है। हाँ जतिन बेटा, आप भी लास्ट तक रहते हो, ठीक है। हाँ, अब बच्चों हम लोग देख रहे हैं फलन। तो देखो फलन में सबसे पहले हमने ये जाना कि फलन क्या होता है, फलन का प्रांत, सहप्रांत और परिसर निकालना सीखा। उसके पश्चात बच्चों हमने फलनों के प्रकार देखे। यहां पर हमने एक एक फलन, आच्छादक फलन, बहु एकी फलन और अंतःक्षेपी फलन, ये चार फलनों के प्रकार देखे थे, ठीक है। काफी सारे फलनों के प्रकार आप ग्यारहवीं क्लास में भी पढ़ के आ चुके हो, जैसे तत्समक फलन क्या होता है, अचर फलन क्या होता है, वर्ग फलन क्या होता है, वर्गमूल फलन क्या होता है, घन फलन क्या होता है, मापांक फलन क्या होता है, लघुगणकीय फलन क्या होता है, एक्स बाई जेड। इस तरीके के काफी सारे फलनों के प्रकार आप ग्यारहवीं क्लास में पढ़ के आ चुके हो। बट यहाँ पर हमने जो फलनों के प्रकार देखे वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थे। कौन कौन से थे वो? एक एक ही, बहु एक ही, आच्छादक और अंतःक्षेपी, ठीक है। अब फलनों के प्रकार के पश्चात बच्चों हमने बात की फलनों के संयोजन के बारे में, और ये टॉपिक हम पिछली क्लास तक समाप्त कर चुके हैं। काफी सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब बच्चों आज हम बात करने वाले हैं प्रतिलोम फलन के बारे में, ठीक है। और आज आपका ये टॉपिक भी समाप्त हो जाएगा और इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में द्विआधारी संक्रियाओं के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से कल बच्चों मैं आपका ये अध्याय समाप्त कर दूंगा, ठीक है। तो सोमवार से हम लोग एक नया अध्याय आरंभ करेंगे, ठीक है बच्चों। हाँ, अब बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले तो जानेंगे हम प्रतिलोम फलन के बारे में, और उसके पश्चात बच्चों हम फलनों के प्रतिलोम पर आधारित कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है बच्चों। अब बच्चों हम आज की क्लास को आरंभ करते हैं एक क्विज के माध्यम से, ठीक है। क्विज के माध्यम से बच्चों हम आज की क्लास को आरंभ करते हैं। तो सभी बच्चे मुझे इसका आंसर बताएंगे बच्चों। ये रहा आपके पास आज की क्विज का पहला प्रश्न। यदि एफ ऑफ एक्स बराबर आठ एक्स की घात तीन और जी ऑफ एक्स बराबर एक्स की घात एक बटे तीन हो तो आपको एफ ओ जी बताना है क्या होगा। तो बताइए बच्चों क्या होगा एफ ओ जी, जल्दी से मुझे बताइए एफ ओ जी क्या होगा।
सभी बच्चे इसका सही सही आंसर देंगे। तो बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं कितने बच्चों ने इसका आंसर सही दिया। तो काफी बच्चों ने आंसर सही दिया है। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक है, देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व, वो देखते हैं। तो हमें एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया ये, जी एक्स बराबर दिया गया ये, पूछा क्या है हमसे F O G, F O G of X ये बराबर हो जाएगा F of G of X के। अब जी ऑफ एक्स क्या है, जी ऑफ एक्स बच्चों हमारे पास एक्स की घात एक बटे तीन है, एक्स का घनमूल है। ठीक है, अब बच्चों एफ ऑफ एक्स क्या है, आठ एक्स क्यूब। अब यहां पर एक्स की जगह हमें क्या रखना है, एक्स की घात एक बटे तीन। तो चलो भाई रख देते हैं, तो हो गया आठ एक्स की घात एक बटे तीन और इस पूरे की घात तीन हो जाएगा। तो ये हो गया आठ एक्स की घात एक बटे तीन गुणा तीन, तीन एकम तीन, तो ये आ गया आठ एक्स के बराबर। तो कौन सा विकल्प बच्चों हमारा सही हो जाएगा, डी विकल्प। डी विकल्प बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। तो ये था बच्चों आपकी आज की पहली क्विज का आंसर। तो काफी बच्चों ने सही आंसर दिया, बहुत अच्छे। नागार्म, दीपक, अंकित, आमिन, अभिलाषा, शुभम, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक है, अच्छा बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को। उससे पहले बच्चों मैं आपको पिछली क्लास का थोड़ा सा रिवीजन कराना चाहता हूं, क्योंकि आज की क्लास का टॉपिक इस पर बहुत आधारित है। ठीक है, तो देखो मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि फलनों का संयोजन होता क्या है। ठीक है, तो जैसे कि मान लो हमारे पास में कोई दो फलन है, एक फलन है एफ जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है। ठीक है, यहां पर एफ का प्रांत है ए और सह प्रांत है बी। अब एक दूसरा फलन है जी जो कि समुच्चय सी से समुच्चय डी में परिभाषित है। यहां पर सी समुच्चय क्या है, जी का प्रांत, और डी समुच्चय जी का सह प्रांत है। ठीक है, अब बच्चों फलनों का संयोजन अर्थात जी ओ एफ और एफ ओ जी परिभाषित कब होगा, पहले तो हम लोग ये देखते हैं। ठीक है, तो देखो ये परिभाषित होंगे जब पहले का प्रांत दूसरे के सह प्रांत के बराबर हो। अब पहले क्या लिखा हुआ जी, तो जी का प्रांत, जी का प्रांत बराबर होना चाहिए एफ के सहप्रांत के। यदि जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर है तो जी ओ एफ परिभाषित होगा। अब जी का प्रांत क्या है, इसका मतलब है जी का प्रांत यानी कि सी बराबर होना चाहिए एफ के सहप्रांत यानी कि बी के। तो सी बराबर यदि बी है तो बच्चों हमारा जी ओ एफ परिभाषित होगा। अब कहां से कहां में परिभाषित होगा, तो ये परिभाषित होगा पीछे वाले के प्रांत आगे वाले के सहप्रांत में। तो एफ का प्रांत यानी कि ए से जी के सहप्रांत यानी कि डी में, तो ये ए से डी में परिभाषित होगा। ठीक है, तो जी ओ एफ परिभाषित होगा ए से डी में कब, जब जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर हो तब। ठीक है, इसी प्रकार बात करें बच्चों एफ ओ जी की, तो पहले का प्रांत दूसरे के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, अर्थात एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, अर्थात ए बराबर होना चाहिए डी के। ठीक है, ए किसके बराबर होना चाहिए, डी के बराबर होना चाहिए। और कहां से कहां में परिभाषित होगा, पीछे वाले के प्रांत से आगे वाले के सहप्रांत में। तो जी का प्रांत क्या है, सी, तो सी से आगे का सहप्रांत क्या है, बी, तो सी से बी में ये परिभाषित होगा। ठीक है, तो जी ओ एफ का परिभाषित होगा जब जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर हो, और कहां से कहां में परिभाषित होगा, ए से डी में, मतलब एफ के प्रांत से जी के सहप्रांत में। और एफ ओ जी का परिभाषित होगा जब एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर हो, और कहां से कहां में परिभाषित होगा, जी के प्रांत से एफ के सहप्रांत में। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका फलनों का संयोजन। अब मैंने बच्चों आपको फलनों के संयोजन को कैसे निरूपित करते हैं इसके बारे में मैं आपको, मैंने आपको बताया था। तो मैंने आपको बताया कि यदि हमें एफ ओ जी ज्ञात करना हो तो एफ ओ जी का मतलब होता है F of G of X, fog. और यदि गॉफ हो अर्थात जी ओ एफ हो तो ये बराबर होता है G of F of X के। ठीक है, अच्छा यदि हमें फॉफ निकालना हो, एफ ओ एफ निकालना हो, तो ये बराबर होता है F of F of X के। और यदि हमें गॉग निकालना हो, जी ओ जी निकालना हो, तो ये बराबर होता है G of G of X के। ठीक है, तो ये बच्चों हमारे फलनों के संयोजन का निरूपण होता है। ठीक है बच्चों, ठीक है। अब बच्चों इसके बाद मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट गुणधर्म बता रहा हूं फलनों के संयोजन के, वो आपको याद रखने हैं। ठीक है, तो पहला गुणधर्म ये है कि यदि यदि एफ और जी, एफ और जी एक ही हो, एफ और जी एक ही हो तो एफ ओ जी या जी ओ एफ भी एकैकी होगा। ठीक है, यदि एफ और जी बच्चों एकैकी हो तो एफ ओ जी या जी ओ एफ भी एकैकी होगा। पहला गुणधर्म तो यह है। दूसरा गुणधर्म यह है कि यदि एफ और जी, एफ और जी आच्छादक हो, आच्छादक मतलब, आच्छादक का मतलब है सहप्रांत परिसर के बराबर हो, तो उस केस में एफ ओ जी या जी ओ एफ भी आच्छादक होंगे। ठीक है, और तीसरा इंपॉर्टेंट गुणधर्म है, अब इन दोनों को मैं मिक्स कर लूंगा। ठीक है, तो यदि एफ और जी, यदि एफ और जी एकैकी आच्छादी हो, क्या हो, एकैकी आच्छादी, अर्थात बाइजेक्टिव हो, क्या हो, बाइजेक्टिव, तो एकैकी आच्छादी हो तो एफ ओ जी या जी ओ एफ भी एकैकी आच्छादी होंगे, एकैकी आच्छादी होंगे। तो ये बच्चों तीन बहुत ही महत्वपूर्ण गुण हैं फलनों के संयोजन के, ये आपको याद रखने हैं। ठीक है बच्चों, याद रखेंगे सभी बच्चे, याद रखेंगे ना? तीनों गुण बच्चों आपको याद होने चाहिए। याद रखोगे? एक बार थम्स अप करके मुझे बता दो। हाँ बच्चे कह रहे हैं याद रखेंगे, ठीक है, बहुत अच्छे, ठीक है, याद है, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब बच्चों बात करते हैं हम प्रतिलोम फलन की, जिसे हम व्युत्क्रमणीय फलन भी बोलते हैं। ठीक है, तो अब हम इसकी बात करते हैं। ओके बच्चों, अच्छा अब देखो सबसे पहले तो व्युत्क्रम क्या होता है, व्युत्क्रम क्या होता है या प्रतिलोम क्या होता है वो समझते हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपने क्लास टेन तक पढ़ा होगा कि यदि मैं आपसे ये कहूं कि भाई दो का व्युत्क्रम क्या है, तो आप क्या बोलते थे, सर दो की घात माइनस एक कर दो, ये इसका व्युत्क्रम हो जाएगा, अर्थात एक बटे दो, ये इसका व्युत्क्रम होगा। आप यही बोलते थे ना कि दो का व्युत्क्रम एक बटे दो है। छोटी क्लासेस में आप ये बोलते थे। अब उसके बाद जब आपने चर पढ़ना आरंभ किया और आपसे पूछा गया कि x का व्युत्क्रम क्या है, तो आपने क्या आंसर दिया, वन अपॉन एक्स होगा। आपका आंसर ये तो था कि x का उल्टा क्या होगा। व्युत्क्रम का मतलब क्या होता है, उल्टा। हम लोग जनरली यही समझते हैं, देखो व्युत्क्रम हमारे दिमाग में आता है तो हम लोग यही समझते हैं कि व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा, तो x का उल्टा वन अपॉन एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि फिर व्युत्क्रमीय फलन, यानी कि यदि हमें f का व्युत्क्रम ज्ञात करना हो तो वो क्या होगा। देखो मान लो मेरे पास कोई फलन f of x है और इसका मुझे व्युत्क्रम ज्ञात करना हो, तो बच्चे सोच रहे होंगे कि सर बिल्कुल ही है, f of x का व्युत्क्रम हो जाएगा हमारे पास इस तरीके से वन अपॉन में f of x। अब इसको पढ़ाने की क्या जरूरत है, तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि f of x का व्युत्क्रम one upon x, one upon f of x नहीं होता है, ठीक है। तो यदि आप लोगों के दिमाग में ये बात है कि दो का व्युत्क्रम एक बटे दो होता है, x का व्युत्क्रम एक बटे एक्स होता है, तो f of x का व्युत्क्रम भी एक बटे f of x होगा, तो आप इस बात को अपने दिमाग से निकाल फेंकिए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मैं आपको क्लियरली बता देता हूं, ऐसा बच्चों नहीं होता है। यही चल रहा था बच्चों के दिमाग में, यही चल रहा था कि f of x का व्युत्क्रम one upon f of x होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि वो नहीं होता है, ठीक है, वो नहीं होता है। तो अब हम ये सीखेंगे कि फिर होता क्या है, f of x का व्युत्क्रम फिर होता क्या है, वही आपको यहां पर सीखना है, ठीक है। देखो उसको सिखाने के लिए सबसे पहले मैं यहां पर कोई दो फलन ले रहा हूं। एक फलन f है जो कि समुच्चय A से समुच्चय B में परिभाषित है, ठीक है, और एक दूसरा फलन g है जो कि समुच्चय B से समुच्चय A में परिभाषित है। इस प्रकार से परिभाषित है कि यहां पर यदि y बराबर f of x है तो यहां पर x बराबर g of y है। कुछ इस प्रकार से परिभाषित है। मतलब यहां पर जो मैं मान डाल रहा हूं, जो मैं मान यहां पर डाल रहा हूं, तो उससे जो मुझे मान प्राप्त हो रहे हैं वो y है। अब यदि मैं y को यहां पे डालूं तो मुझे जो मान यहां पे मैं डाले वही मुझे प्राप्त हो जाए। तो यही होते हैं बच्चों आपके व्युत्क्रम, ठीक है। नहीं समझ में आया घबराओ मत, मैं आपको उदाहरण द्वारा समझाता हूं। तो मान लो बच्चों ए समुच्चय है मेरे पास दुनिया के पुत्रों का समुच्चय, ठीक है, पुत्रों का समुच्चय, ओके। अब मान लो मेरे पास में कोई चार पुत्र है, ज्यादा पुत्र नहीं ले रहा मैं, चार पुत्र है मेरे पास में। एक का नाम है राम, ठीक है, एक का नाम है कृष्ण, एक का नाम है मनोज, ठीक है, और एक का नाम है अरुण, ठीक है। ये बच्चों हमारे पास में चार पुत्र हैं। ओके, अब बी समुच्चय है इनकी माताओं का समुच्चय, माताओं का समुच्चय, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर इनकी माताएं हैं, एक की माता है लक्ष्मी, एक की माता है गीता, एक की माता है सुनीता, ठीक है, और एक की माता है बच्चों शिवांगी, ठीक है। तो ये चार माताएं हमारे पास लिखी हुई हैं, ठीक है। अब देखो एक फलन इस प्रकार से परिभाषित है, यहां पर मेरे पास समुच्चय ए है, यहां पर मेरे पास समुच्चय बी है। समुच्चय ए में क्या क्या है मेरे पास? राम है, कृष्ण है, ठीक है, मनोज है और अरुण है। ओके, समुच्चय बी में क्या है? लक्ष्मी है, गीता है, सुनीता है और शिवांगी है, ये है, ठीक है। अब देखो मैंने एक फलन ऐसे बनाया कि राम की माता तो है गीता, ठीक है, कृष्ण की माता है शिवांगी, ठीक है, मनोज की माता है लक्ष्मी और अरुण की माता है सुनीता, ठीक है। इस तरीके से बच्चों मैंने एक फलन बनाया, ठीक है। तो यहां पर देखो एक फलन बना, और फलन क्या है? ये फलन, फलन एफ बच्चों ये है कि इसके अंदर अवयव हैं ए कॉमा बी के रूप में, ठीक है, किस रूप में? ए कॉमा बी के रूप में, जहां पर ए तो है आपका समुच्चय ए का अवयव और बी है आपका समुच्चय बी का अवयव, तथा जो ए है वो बी का पुत्र है। ओके बच्चों, तो ये हमारे पास में एक फलन है, ठीक है, ये हमारे पास में एक फलन है, ठीक है। अच्छा, अब ये कहता है कि ए जो है वो बी का पुत्र है। अब यदि मुझे इसका प्रतिलोम बोलना हो, मतलब उल्टा बोलना हो, तो इसका उल्टा मैं क्या बोलूंगा? इसका उल्टा बच्चों मैं ये बोलूंगा कि बी ए की माता है। मैं यही बोलूंगा ना भाई, ए बी का पुत्र है, तो इसका उल्टा क्या होगा? आप खुद बोल के बताओ। यदि ए बी का पुत्र है और मैं इस कथन का उल्टा कथन बोलूं, प्रतिलोम कथन बोलूं, तो क्या बत-, क्या होगा?
इसका प्रतिलोम कथन होगा कि बी ए की माता है, यही होगा ना। देखो हम लोग मैथ नहीं पढ़ रहे यहां पर, यहां पर हम लोग पढ़ रहे हैं हिंदी, हिंदी पढ़ रहे हैं बच्चों। देखो हिंदी में आप लोग किसी एक कथन का उल्टा कथन लिखते हो, तो यदि ए बी का पुत्र है तो इसका उल्टा कथन क्या होगा, बी ए की माता है, यही होगा ना उल्टा। तो इसका मतलब एक फलन हमारे पास ऐसा भी हो सकता है, मान लो वो फलन जी है, ठीक है, जिसमें अवयव होंगे हमारे पास बी कॉमा ए के रूप में, यहां पर ए और बी रहेंगे उसी समुच्चय के अवयव, परंतु यहां पर बी ए की माता है। ओके बच्चों, यानी कि मान लो मेरे पास में कुछ इस प्रकार का कोई फलन है। अब यहां पर मेरे पास वही है, देखो लक्ष्मी है, गीता है, सुनीता है और शिवांगी है। ये मेरे पास माताओं का समुच्चय आ गया बी, और ए समुच्चय हो गया पुत्रों का। यहां पर है राम, यहां पर है कृष्ण, ठीक है, यहां पर है मनोज और यहां पर है बच्चों अरुण। ओके, अब देखो यहां पर लक्ष्मी किसकी माता है? लक्ष्मी है मनोज की माता, तो लक्ष्मी का कनेक्शन है मनोज के साथ। गीता किसकी माता है? राम की, तो गीता का कनेक्शन है राम के साथ। सुनीता किसकी माता है? अरुण की, तो सुनीता का कनेक्शन अरुण के साथ है। शिवांगी कृष्ण की माता है, तो ये कृष्ण के साथ कनेक्शन हो गया, ठीक है। तो एक फलन जी मेरे पास ये आ गया, ठीक है। अब देखो एफ और जी क्या है? एक दूसरे के प्रतिलोम है। एफ और जी क्या है बच्चों? एक दूसरे के प्रतिलोम है। तो देखो यहां पर एफ क्या था? एफ समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक फलन था। एफ क्या था? समुच्चय ए से समुच्चय बी में फलन। और जी क्या है? जी बच्चों आपका समुच्चय बी से समुच्चय ए में फलन है। तो यदि कोई फलन ए से बी में हो तो उसका व्युत्क्रमणीय फलन बी से ए में होगा। पहली बात तो आपको यह समझनी है, ठीक है। समझ में आ गई प्रत्येक बच्चे को कि यदि कोई फलन एफ ए से बी में है तो उसका व्युत्क्रम बी से ए में होगा। ओके बच्चों, अच्छा इसके अलावा देखो यहां पर एक चीज गौर करो, यह फलन है कैसा? तो बच्चों आप लोग देख रहे हो यह फलन एक ही फलन है। कैसे? देखो राम की केवल एक माता है गीता, कृष्ण की भी एक माता शिवांगी। देखो माता तो एक ही होनी थी, दो नहीं हो सकती थी। यदि दो माता होती तो वो फलन तो होता ही नहीं, ठीक है। अच्छा, क्या किसी पुत्र की, कितनी दो पुत्रों की एक माता है क्या? नहीं है। इसका मतलब फलन एक ही है, ठीक है। उसके अलावा देखो समुच्चय बी में हमारे पास जितनी भी महिलाएं थी उन सभी के पुत्र हैं।
उन सभी महिलाओं के पुत्र है, मतलब बी के प्रत्येक अवयव का कनेक्शन है ए के साथ में, तो इसका मतलब ये आच्छादक भी है। तो ये कैसा फलन है बच्चों? ये आपका एकैकी आच्छादक है। ये आपका कैसा फलन है? एकैकी आच्छादक, ठीक है। अब यदि ये फलन एकैकी आच्छादक है तभी बच्चों इस फलन का प्रतिलोम अस्तित्व में है। यदि ये फलन एकैकी आच्छादक है तभी इस फलन का प्रतिलोम अस्तित्व में है, ठीक है। अब बच्चों मैं एक ऐसा फलन बनाता हूं जो एकैकी नहीं है, बहु एकैकी है, ठीक है। तो देखो मैंने इसी को थोड़ा चेंज किया है, इसी में, इसमें मैंने ऐसे चेंज किया है। मान लो मेरे पास यहां पर है, अब शॉर्ट में लिखते हैं, इतना बड़ा बड़ा नाम लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो राम के लिए आर लिख दिया, अगला कृष्ण है, कृष्ण के लिए के लिख दिया, मनोज है इसके लिए एम लिख दिया, अरुण है इसके लिए ए लिख दिया, ठीक है। ये समुच्चय ए है। अब समुच्चय बी है, लक्ष्मी है एल लिख दिया, गीता है जी लिख दिया, सुनीता है एस लिख दिया, शिवांगी है एस एच लिख दिया, ठीक है। तो ये हमने नाम लिख दिए। अब बच्चों मैं आपसे कहता हूं कि राम की माता है गीता, ठीक है, और ये क्या था कि कृष्ण, कृष्ण की माता है शिवांगी, और मनोज की माता भी अब शिवांगी है, और अरुण की माता है सुनीता, ठीक है। मान लो अब हमारे पास इस तरीके का फलन है, क्या ये फलन है? बिल्कुल है। देखो समुच्चय के प्रत्येक अवयव का कनेक्शन है और केवल एक के साथ कनेक्शन है, तो ये फलन तो है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक फलन है, फलन वही है कि भाई ए बी का पुत्र है, फलन वही का वही है, ठीक है। परंतु अब बच्चों ये फलन आपका एक एक ही नहीं है, क्यों? क्योंकि यहां पर एम की माता भी शिवांगी है और कृष्ण की माता भी शिवांगी है, मनोज की माता भी शिवांगी है और कृष्ण की माता भी शिवांगी है, तो ये बहु एकैकी है। अब देखो इस फलन का व्युत्क्रम क्या होगा? इस फलन का व्युत्क्रम होगा बी ए की माता हो, यही होगा ना। तो अब यहां पर देखो मैंने बी समुच्चय बनाया, यहां पर मैंने बनाया ए समुच्चय, ठीक है। बी ए की माता होनी चाहिए, तो यहां पर देखो यहां पर क्या आएगा, लक्ष्मी, गीता, शिवांगी, सॉरी सुनीता और शिवांगी। यहां पर राम है, कृष्ण है, मनोज है और अरुण है। अब देखो लक्ष्मी का कोई पुत्र है क्या? कोई पुत्र नहीं है। गीता का कोई पुत्र है? गीता का राम है, तो गीता का राम के साथ कनेक्शन है। सुनीता का अरुण पुत्र है, तो सुनीता का अरुण के साथ है। शिवांगी के दो पुत्र हैं, शिवांगी के कौन कौन से पुत्र हैं? मनोज भी है और कृष्ण भी है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास में अब ये फलन बना। अब पहले मुझे ये बताओ कि क्या ये एक फलन है?
देखो यहां पर पहली बात, लक्ष्मी का कोई पुत्री नहीं है, तो समुच्चय ए में एक अवयव रह गया, तो ये बच्चों फलन ही नहीं। उसके अलावा शिवांगी के दो पुत्र आ रहे हैं, तो ये बच्चों फलन नहीं है। शिवांगी के कितने पुत्र आ रहे हैं? दो पुत्र आ रहे हैं, ठीक है। चलो मान लो बाई चांस लक्ष्मी का कनेक्शन किसी के साथ हो भी गया, बट यहां पर शिवांगी के दो पुत्र आ रहे हैं, एक अवयव के दो प्रतिबिंब हैं, इसका मतलब ये फलन नहीं है, तो ये बच्चों फलन नहीं होगा। इसका मतलब इस फलन के प्रतिलोम का अस्तित्व नहीं है, इस फलन के प्रतिलोम का बच्चों अस्तित्व नहीं है, फलन का प्रतिलोम नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, ये तो मैंने बहुएकी के लिया, अब एक एक ही बहुएकी की नहीं है तो एक एक ही होगा, तो ये बात तो कंफर्म हो गई कि फलन एक एक ही होना जरूरी है प्रतिलोम होने के लिए, ठीक है। अब देखो यहां पर मैंने आच्छादक बोला, अब फलन या तो आच्छादक होगा या होगा अंतःक्षेपी, तो आच्छादक है होना चाहिए, ये तो हमने देख लिया। हम ये देखते हैं कि क्या अंतःक्षेपी पर भी प्रतिलोम का अस्तित्व हो सकता है क्या, तो चलो वो चीज देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो मेरे पास देखो फिर से एक फलन है, इसी वाले को ले लेता हूं। चलो अब एक एक ही होना चाहिए, ये बात आपको याद रखनी है। तो आर के एम और ए, ठीक है। यहां पर मेरे पास लगा लो लक्ष्मी है, गीता है, सुनीता है, शिवांगी है, और मेरे पास चलो एक और लगा लेता हूं मैं, मेरे पास में रीता है, रीटा नहीं कोई और नाम लेते हैं, बढ़िया सा नाम लेते हैं, कुछ कुछ बढ़िया सा नाम लेते हैं, तो दीक्षा लगा लो, ठीक है, दीक्षा है, डी लगा लिया आपने, ठीक है, डी फॉर दीक्षा, ओके बच्चों, दीक्षा है। अच्छा, अब मान लो राम की माता है गीता, एक है कि बनाना, ठीक है, कृष्ण की माता है शिवांगी, ओके, मनोज की माता है लक्ष्मी, और अरुण की माता है सुनीता, ठीक है बच्चों, ये है हमारे पास, ओके। अब देखो ये कैसा फलन है, एक एक ही तो है, क्योंकि एक का एक के साथ ही हो रहा है, दो के साथ नहीं हो रहा, दो का एक के साथ नहीं हो रहा, एक का एक के साथ ही हो रहा है, तो ये एक एक ही तो है। साथ में ये आच्छादक नहीं है, ये अंतःक्षेपी है, क्योंकि यहां पर दीक्षा का कोई भी पुत्र नहीं है, ठीक है। तो ये कैसा फलन है, अंतःक्षेपी फलन है। अब फलन आपका वही है कि भाई जो ए है वो बी का पुत्र है, ठीक है। अब बच्चों इसका प्रतिलोम हम लोग देखते हैं कि क्या अस्तित्व में है या वो नहीं है, ठीक है। तो प्रतिलोम क्या होगा, बी ए की माता है, यही होगा। तो यहां पर देखो क्या आएगा, लक्ष्मी, गीता, सुनीता, शिवांगी और दीक्षा, ये आ जाएंगे। यहां पर क्या आएगा, राम, कृष्ण, मनोज और अरुण, ये आएगा। अब लक्ष्मी का पुत्र कौन है, लक्ष्मी का पुत्र है मनोज, तो लक्ष्मी का पुत्र हो गया मनोज। गीता का राम है तो गीता का राम से कनेक्शन हो गया।
सुनीता का कौन है? अरुण, इसका अरुण के साथ हो गया। शिवांगी का कृष्ण है, इनका कृष्ण के साथ हो गया। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पर ध्यान से देखो तो समुच्चय बी में एक अवयव छूट गया, डी, मतलब दीक्षा का कोई पुत्र है ही नहीं, अर्थात बच्चों ये फलन नहीं है, ये आपका फलन नहीं है। देखो फलन की परिभाषा क्या थी, समुच्चय के प्रत्येक अवयव का कनेक्शन होना जरूरी है, तो ये भी फलन नहीं है, तो फलन नहीं है इसका मतलब इसका प्रतिलोम भी अस्तित्व में नहीं होगा, तो इसका मतलब फलन अंतःक्षेपी भी नहीं होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए? आच्छादक। तो इसका मतलब बच्चों हमने यहां पर एक बात सीखी कि यदि किसी फलन का प्रतिलोम अस्तित्व में है तो उस फलन को क्या होना पड़ेगा? एक आच्छादक होना पड़ेगा। ठीक है, तो प्रत्येक बच्चा इस बात को अपनी कॉपी में नोट करेगा, बड़े-बड़े शब्दों में नोट लिखेंगे और नोट लिखकर इस बात को हम लोग लिखेंगे क्या कि किसी फलन के प्रतिलोम का अस्तित्व तभी होगा, किसी फलन के प्रतिलोम का अस्तित्व तभी होगा जब वह एकैकी आच्छादी हो। ठीक है बच्चों, तो सभी को समझ में आ गया कि फलन के प्रतिलोम का अस्तित्व कब होगा, जब फलन एकैकी आच्छादी हो। ठीक है, समझ में आ गया सही बच्चों को? एक बार सही बच्चे थम्स अप करेंगे मुझे कि सर हमें ये बात समझ में आ गई। ठीक है, समझ में आ गई। ठीक है भाई, अब बच्चों होता क्या है फलन का प्रतिलोम, वो आपको समझना है। ठीक है, तो मान लो हमारे पास कोई फलन एफ है जो कि समुच्चय ए से बी में परिभाषित है, और सम, एक दूसरा फलन जी है जो कि बी से ए में परिभाषित है। ठीक है, और ये इस तरीके से परिभाषित है कि एफ ओ जी जो है, एफ ओ जी, अब आप लोग मुझे बताओ कि एफ ओ जी कहां से कहां में परिभाषित होगा? जी के प्रांत से एफ के सह प्रांत में। जी का प्रांत क्या है? बी, तो ये होगा बी से बी में परिभाषित। ठीक है, तो जो आपका एफ ओ जी है वो बराबर होना चाहिए किसके? आई बी के, अर्थात तत्समक फलन के बराबर होना चाहिए। इसका मतलब एफ ओ जी एक ऐसा फलन होना चाहिए जिसके अंदर जो मैं डालूं वही मुझे मिल जाए, जो मैं डालूं वही मुझे मिल जाए। तथा इसके अलावा जी ओ एफ जो है, अब ये कहां से कहां में परिभाषित होगा? देखो एफ का प्रांत ए, जी का सह प्रांत ए, तो ए से ए में ये परिभाषित हो जाएगा, और जी ओ एफ बराबर होना चाहिए आई ए के। तो यदि फॉग बराबर हो आई बी के और गॉफ बराबर हो आई ए के, तो इस स्थिति में जो जी होगा जी एफ का प्रतिलोम होगा।
जी एफ का प्रतिलोम होगा और इसको हम दर्शाते हैं बच्चों एफ इनवर्स से, ठीक है, एफ इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा जी ऑफ एक्स के, ठीक है, एफ इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा जी ऑफ एक्स के। ओके बच्चों, तो ये होता है आपके फलन का प्रतिलोम, ठीक है। अब फलन का प्रतिलोम कैसे ज्ञात करते हैं वही आपको सीखना है, तो उसको सीखेंगे। उससे पहले हम लोग एक छोटी सी क्विज करने जा रहे हैं, तो क्विज के लिए तैयार है सही बच्चे? तो ये रही बच्चों आपकी आज की सेकंड क्विज। देखो, यदि एफ कोई फलन हो तो एफ इनवर्स आर में आर में प्राप्त होगा, यदि एफ क्या हो। आप मुझे बताइए किसी फलन का प्रतिलोम कब अस्तित्व में होता है? अभी अभी बच्चों मैंने आपको बताया, प्रत्येक बच्चा इसका सही आंसर देगा। बताइए बच्चों मुझे, किसी फलन के प्रतिलोम का कब अस्तित्व होगा? बच्चे कह रहे हैं विकल्प सी सही होगा। हाँ बेटा, विकल्प सी सही होगा। मनोज बेटा आपका बिल्कुल सही है। देखो, किसी फलन का प्रतिलोम तभी अस्तित्व में होता है जब वह एक ही आच्छादक होता है, तो सी विकल्प हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं कुछ प्रश्नों पर। तो यहाँ पर देखो एक प्रश्न दे रखा है, एफ ऑफ एक्स बराबर चार एक्स प्लस तीन परिभाषित एक फलन है, जहां पर y क्या है, y बराबर है चार एक्स प्लस तीन के, ठीक है। सिद्ध कीजिए कि f व्युत्क्रमणीय है और इसका प्रतिलोम फलन भी ज्ञात कीजिए। अब सबसे पहले तो हमें यह सिद्ध करना है कि फलन व्युत्क्रमणीय है, अर्थात हमें यह सिद्ध करना है कि दिया गया फलन एक भी है और आच्छादक भी है। तो चलो भाई इसको सिद्ध करते हैं। अब फलन के एकैकी सिद्ध करने के मैंने आपको तीन विधियां बताई हैं, आप उन तीनों विधियों में से किसी भी एक विधि का उपयोग कर सकते हो, ठीक है। जिसे कि मैं मान लो आपकी किताब में दी गई विधि का ही उपयोग करता हूं। तो सबसे पहले आपको एफ ऑफ एक्स बराबर क्या दिया गया है, चार एक्स प्लस तीन। अब मैंने मान लिए मेरे पास में कोई दो अवयव हैं एक्स वन और एक्स टू, जो कि आपके एफ ऑफ एक्स के प्रांत अर्थात कैपिटल एन से लिए गए, ठीक है। और इस प्रकार से है कि एफ ऑफ एक्स वन बराबर है एफ ऑफ एक्स टू के। ओके, अब देखो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, four x one plus three, f of x two क्या हो जाएगा, फोर एक्स टू प्लस में थ्री, ये हो जाएगा। तीन से तीन कट गया तो फोर एक्स वन बराबर फोर एक्स टू हो गया। अब फोर से फोर कट गया तो हमारे पास आ गया एक्स वन बराबर एक्स टू। अब याद करो बच्चों, मैंने आपको बताया था कि यदि एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू हो और इसका तात्पर्य ये हो कि एक्स वन बराबर एक्स टू है तो फलन एक ही होता है, तो फलन एक ही है।
ओके, फलन क्या है बच्चों आपका? एकैकी है। अब बात करते हैं बच्चों आच्छादक की। तो देखो हमारे पास फलन क्या दिया गया है, एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया है चार एक्स प्लस में तीन, ये दिया गया है, अर्थात y बराबर क्या है, चार एक्स प्लस में तीन है। ठीक है, अच्छा अब यहां पर यदि बच्चों हम x बराबर देखें तो हो जाएगा y माइनस तीन बटे में चार। क्या हो जाएगा, x बराबर y माइनस तीन बटे चार। ठीक है, अब यहां पर देखो y का मान आप क्या ले सकते हो, y का मान बच्चों आप क्या ले सकते हो ये मुझे बताओ। ठीक है, तो आप लोग यहां पर पाओगे, देखो y बराबर चार एक्स प्लस तीन मान लिया, ठीक है, उसके बाद में यहां पर x बराबर हो जाएगा y माइनस तीन बटे चार। तो यहां पर हम y का मान कुछ भी ले सकते हैं। ठीक है, तो इसका सहप्रांत, इसका सहप्रांत और परिसर दोनों बराबर हो जाएंगे n के, किसके बराबर आ जाएंगे, n के बराबर आ जाएंगे। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो इसका मतलब ये फलन एकैकी भी है, आच्छादक भी है, तो व्युत्क्रमणीय हो जाएगा। अब इसका प्रतिलोम क्या होगा, तो देखो प्रतिलोम कैसे निकालते हैं वो आपको समझना है। ठीक है, प्रतिलोम हम कैसे निकालते हैं, तो हमने माना y बराबर है चार एक्स प्लस में तीन। ठीक है, अब यहां से बच्चों आप लोग x को y के पदों में निकालोगे, तो जिस तरीके से आप परिसर निकालते थे ना, सेम वही प्रोसेस आपको यहां पर लगानी है। ठीक है, समझ में नहीं आया, चलो एक बार फिर से बताता हूं। देखो बच्चों फलन व्युत्क्रमणीय सिद्ध करना है हमें, तो फलन व्युत्क्रमणीय कब होगा, जब फलन एकैकी और आच्छादक दोनों होगा। तो पहले हमने ये चेक करा कि एकैकी है या नहीं है, तो भाई एकैकी हमारे पास आ गया। फिर हमने चेक किया आच्छादक है या नहीं है, तो आच्छादक भी हमारे पास आ गया। तो इसका मतलब दिया गया फलन एकैकी आच्छादक दोनों है। दिया गया फलन क्या है बच्चों, एकैकी आच्छादक दोनों है। ठीक है, अच्छा अब y बराबर क्या है हमारे पास, चार एक्स प्लस तीन। हम क्या करेंगे, हम x को y के पदों में लिखेंगे, तो यहां पर y माइनस तीन बराबर हो जाएगा चार एक्स के, तो चार एक्स के बराबर हो गया। अब यहां पर x क्या हो जाएगा, देखो x बराबर हो जाएगा y माइनस तीन बटे में चार। ठीक है, याद करो बच्चों मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि यदि f ऑफ एक्स बराबर y हो और x बराबर g ऑफ y हो, तो जो g ऑफ x होता है वही आपका व्युत्क्रमणीय फलन होता है। ठीक है, g ऑफ x क्या होता है, व्युत्क्रमणीय फलन। अब यहां पर देखो x बराबर क्या आ गया, g ऑफ y आ गया, ये क्या आ गया, g ऑफ y। तो इसका मतलब g ऑफ x क्या हो जाएगा, g ऑफ x हो जाएगा x माइनस तीन बटे चार, और यही होगा बच्चों आपका f इनवर्स x। तो ये इस तरीके से हम लोग किसी फलन का प्रतिलोम निकालते हैं। ठीक है, इसी तरीके से बच्चों हम किसी फलन का प्रतिलोम ज्ञात करते हैं। ओके बेटा, क्लियर। अच्छा, अब बच्चों चलते हैं हम आज की क्विज पर। तो सभी बच्चे तैयार हो जाएंगे आज की क्विज के लिए। ये रही बच्चों आपकी आज की तीसरी क्विज।
तो आपके पास एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया पांच एक्स प्लस सात, आपको एफ इनवर्स ऑफ सात का मान बताना है क्या होगा। तो सबसे पहले तो एफ इनवर्स एक्स निकालो। देखो मान लो ये फलन एक एक की आच्छादक दोनों है, ठीक है, ये फलन बच्चों एक एक की आच्छादक दोनों है, ये हमने मान लिया पहले ही है ये, ठीक है। आपको एफ इनवर्स सात का मान बताना है क्या होगा। जल्दी से बच्चों इसका आंसर बताइए मुझे। सही बच्चों को समझ में आ गया ना पिछला क्वेश्चन? अब इसका आंसर बताओ जल्दी से मुझे। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखो क्या आंसर होगा इसका। सबसे पहले इसको y बराबर मान लो, तो y बराबर हो गया पांच एक्स प्लस सात, y बराबर एफ ऑफ एक्स मान लिया। अब हम x को g of y की तरह लिखेंगे तो हो जाएगा y minus सात बराबर में पांच एक्स, तो x बराबर हो गया y minus सात बटे पांच। यह आ गया हमारे पास g of y, ठीक है। तो g of x क्या हो जाएगा, g of x बराबर हो जाएगा x minus सात बटे पांच, और यही होगा बच्चों आपका f इनवर्स x। तो f इनवर्स x क्या आ गया, x minus सात बटे पांच। अब हमसे क्या पूछा गया, f इनवर्स सात का मान, तो f इनवर्स सात बराबर हो जाएगा सात माइनस सात बटे पांच, अर्थात ये हो जाएगा जीरो के बराबर, ठीक है। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा बच्चों, ए विकल्प हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है जी ऑफ एक्स बराबर दिया गया one plus under root x, ठीक है, और f of g of x बराबर है तीन प्लस दो रूट एक्स प्लस में एक्स। तो आपको बताना है एफ ऑफ एक्स क्या होगा, ठीक है। देखो ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया नहीं आया? देखो इस क्वेश्चन को हम चाहें तो ऐसे भी समझ सकते हैं। अभी रुको एक चीज और समझाता हूं आपको, ठीक है। देखो हमने पढ़ा है कि F O g of x बराबर किसके होना चाहिए, एक्स के होना चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब f of g of x बराबर होना चाहिए एक्स के, साथ में g O f of x ये भी एक्स के बराबर होना चाहिए, तत्समक फलन होना चाहिए ना। तो g of f of x बराबर होना चाहिए एक्स के, ठीक है। अब यहां पर देखो g of f of x क्या है बच्चों हमारे पास, चार एक्स प्लस तीन, तो हमने यहां पर चार एक्स प्लस तीन डाल दिया, बराबर में एक्स हो गया, ठीक है। अब इस चार एक्स प्लस तीन को मैं वाई मान लूंगा, तो माना y बराबर है चार एक्स प्लस तीन, ठीक है। अब यहां से x का मान मैं y के पदों में ज्ञात करूंगा तो x बराबर हो जाएगा y माइनस तीन बटे चार, तो हो गया g of y बराबर y माइनस तीन बटे चार। तो चाहे आप ऐसे निकालो चाहे ऐसे निकालो, बात एक समान है, ठीक है बच्चों। चाहे ऐसे निकालना चाहते हो ऐसे निकाल सकते हो, ऐसे निकालना चाहते हो ऐसे निकाल सकते हो। और बच्चों आप लोग यहाँ पे चेक करिएगा कि एफ ओ जी जो आएगा वो भी एक्स आएगा और जी ओ एफ जो आएगा वो भी एक्स ही आएगा, दोनों एक्स आएंगे, ठीक है, क्लियर। अच्छा अब ये क्विज वाला क्वेश्चन देख लिया।
क्विज वाला देख लिया, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर जी ऑफ़ एक्स हमें ये दिया गया, f of g of x हमें ये दिया गया, हमें एफ ऑफ़ एक्स ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो f of g of x के अंदर क्या हो जाएगा, one plus under root x, ये बराबर है तीन प्लस दो रूट एक्स प्लस में एक्स के। अब यहाँ पर बच्चों one plus under root x को मैं वाई मान लूँगा, तो अब यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे तो अंडर रूट एक्स बराबर हो जाएगा वाई माइनस एक, तो एक्स बराबर हो जाएगा वाई माइनस एक का वर्ग, ठीक है। अब यहाँ पर मान रख दो तो हो गया एफ ऑफ़ वाई बराबर तीन प्लस दो गुणा, ये हो जाएगा y minus एक प्लस में y minus एक का वर्ग। ये क्या आ गया एफ ऑफ़ वाई, क्या चाहिए एफ ऑफ़ एक्स, तो एफ ऑफ़ एक्स बराबर हो जाएगा तीन प्लस दो गुणा एक्स माइनस एक प्लस एक्स माइनस एक का वर्ग। इसको खोल लो, जो आंसर आएगा वही आपका एफ ऑफ़ एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चनों को करना है, ओके। अब देखो ये भी एक क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है कि एफ ऑफ़ एक्स आपका ये है, परिभाषित एक फलन है, सिद्ध कीजिए कि एफ एन से एस में जहाँ एस एफ का परिसर है व्युत्क्रमणीय और एफ का प्रतिलोम भी ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पहले हमें यह दिखाना है कि ये एक एक ही आच्छादक है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एफ ऑफ़ एक्स बराबर क्या दिया गया है, फोर एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस में पंद्रह दिया गया है। अब इसको मैं देखो ऐसे लिख सकता हूं, टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस दो गुणा दो एक्स गुणा दो दूनी चार तीन प्लस में तीन का वर्ग प्लस में छह, तो ये हो गया दो एक्स प्लस तीन का वर्ग प्लस में छह, ये आ गया आपके पास में एफ ऑफ़ एक्स, ठीक है बच्चों। अब पहले हमें ये चेक करना है कि ये व्युत्क्रमणीय है या नहीं, तो इसके लिए हमें एक एक ही आच्छादक चेक करना पड़ेगा, ठीक है। अब पहले मैं आच्छादक की बात करूँ तो देखो इसका परिसर क्या होगा, इसका परिसर बच्चों पूरा आर हो जाएगा, ठीक है, पूरा आर इसका परिसर होगा, ठीक है। तो ये आच्छादक तो है। अब बात करें इसके प्रांत की, देखो इसका परिसर क्या होगा, एस से प्रांत दे रखा और वही आपका परिसर है, तो आच्छादक तो ये है, पहले ही क्वेश्चन में बोल दिया, ठीक है। अब इसके बात करनी है एक की की, तो एक की के लिए एफ ऑफ़ एक्स वन बराबर एफ ऑफ़ एक्स टू करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स वन प्लस तीन का वर्ग प्लस छह बराबर दो एक्स टू प्लस तीन का वर्ग प्लस छह, छह से छह कट गया, वर्ग से वर्ग घटा तो ये हो गया दो एक्स वन प्लस तीन बराबर दो एक्स टू प्लस तीन, तीन से तीन गया, दो से दो गया, एक्स वन बराबर आ गया एक्स टू के, तो एक एक ही भी है, ठीक है। तो इसका मतलब व्युत्क्रमणीय होगा, ओके। अब प्रतिलोम कैसे ज्ञात करेंगे, बिल्कुल सिंपल है, इसको हम y के बराबर मान लेंगे, तो y बराबर क्या हो गया, दो एक्स प्लस तीन का वर्ग प्लस में छह, ये हो गया y minus छह बराबर दो एक्स प्लस तीन का वर्ग, तो दो एक्स प्लस तीन बराबर हो गया अंडर रूट वाई माइनस छह, तो दो एक्स बराबर हो गया अंडर रूट वाई माइनस छह माइनस तीन, तो एक्स बराबर आ गया अंडर रूट वाई माइनस छह माइनस तीन बटे में दो, और यही होगा बच्चों आपका एफ इनवर्स एक्स। ठीक है, क्या होगा? अंडर रूट एक्स माइनस छह माइनस तीन बटे में दो। तो इस तरीके से हमने प्रतिलोम भी ज्ञात कर लिया। ओके बच्चों, ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की फोर्थ क्विज पर। तो ये रही आपकी आज की फोर्थ क्विज, इसका आंसर बताइए मुझे। एफ ऑफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस पांच है, तो एफ इनवर्स वाई का मान क्या होगा, ये मुझे बताइए। एफ इनवर्स वाई का मान क्या होगा बच्चों, ये मुझे बताइए। दो एक्स प्लस पांच दिया गया है बच्चों, आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। देखो आपको क्या करना है, y के बराबर मान लेना है दो एक्स प्लस पांच। अब यहां से आप x का मान निकालोगे तो ये आ गया y minus पांच बटे दो, तो f इनवर्स x क्या हो गया, y minus पांच बटे दो, सॉरी ये y होगा, ठीक है। F इनवर्स y क्या हो गया, y minus पांच बटे दो, तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, बी विकल्प, ठीक है। तो ये थे बच्चों आपकी आज की क्विज के आंसर। अभी आपका बच्चों पूरा ध्यान द्विआधारी संक्रियाओं पर होना चाहिए। देखो ये टॉपिक जो है ये पिछले टॉपिकों से कोई रिलेट नहीं है, ठीक है, तो इसलिए आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। ओके बच्चों, ठीक है। अब सबसे पहले तो ये समझते हैं कि द्विआधारी संक्रियाएं होती क्या है। तो देखो बच्चों यहां पर नाम लिखा हुआ है द्विआधारी, क्या नाम लिखा हुआ है, द्विआधारी। अब द्वि माने होता क्या है, पहले आप मुझे ये बताओ। द्वि माने होता है बच्चों दो, द्वि माने क्या होता है, द्वि माने होता है दो। देखो मैं यहां पे लिख देता हूं द्वि आधारी संक्रियाएं, ठीक है। अब द्वि माने होता है बच्चों दो, ठीक है, और संक्रियाएं, संक्रियाएं क्या होती हैं, देखो आप लोग छोटी क्लास तक योग, अंतर, गुणा, भाग इस प्रकार की संक्रियाओं को करते आ रहे हो, तो वही संक्रियाएं। अब बच्चों वहां पर आपने जब छोटी क्लासेज में थे आपने, तो वहां पर जब आप योग करते थे तो किन्हीं दो संख्याओं का योग करते थे। उसके पश्चात यदि आपको तीन संख्याओं का योग भी करना पड़ता था तो आप पहले दो का योग करते, फिर दो के योग में तीसरी संख्या को जोड़ते थे। उदाहरण के तौर पर मान लो मैं आपसे कहूं कि दो और तीन का योग करना है, तब तो आप सिंपल पांच बोल देते।
अच्छा मैं बोलूं आपसे कि दो प्लस तीन प्लस चार का योग करना है, तो छोटे बच्चे क्या करते हैं, पहले दो और तीन का योग करेंगे तो पांच लिखेंगे, फिर पांच और चार का योग करेंगे तो नौ लिखेंगे, ठीक है। अच्छा मैं आपको चार संख्याएं बोल दूं, दो तीन चार और पांच, तो पहले वो क्या करते थे, दो और तीन का योग पांच, फिर चार और पांच का योग नौ, फिर उन दोनों का योग करते थे चौदह। तो इस तरीके से बच्चों आप छोटी क्लासेज में चाहे वो योग हो, चाहे मैं अंतर की बात करूं, जैसे मान लो मैंने कहा दो माइनस एक माइनस जीरो माइनस दो, ये करो, तो पहले क्या करते थे बच्चे, जीरो में दो में से एक को घटाते थे, तो दो माइनस एक एक हो गया, फिर एक में से माइनस जीरो माइनस दो हो गया, फिर एक में से जीरो घटाते फिर एक हो गया, फिर एक माइनस दो, तो इस तरीके से वो माइनस एक लेकर के आते थे, ठीक है बच्चों। अच्छा गुणा में भी यही करते थे वो, मान लो मैं उनसे कहूं दस गुणा पांच गुणा तीन ये करो, तो पहले वो दस गुणा पांच करते थे पचास, फिर पचास का तीन से गुणा करके एक सौ पचास लिखते थे, ठीक है। तो आप लोग बच्चों छोटी क्लासेज में जितनी भी संक्रियाएं करते थे वो किन्हीं दो संख्याओं के ऊपर करते थे। हम बच्चों दो क्लास रख लेंगे, एक एक घंटे के हम दो मास्टर क्लास रख लेंगे, ठीक है, ठीक है। अब तो एक में हम पूरा संबंध और फलनों के प्रकार पढ़ लेंगे, एक में हम संयोजी फलन, फलनों के प्रकार और प्रतिलोम फलन पढ़ लेंगे। क्लियर यहां तक कि क्या होती है द्विआधारी संक्रियाएं? द्विआधारी संक्रियाएं वे संक्रियाएं होती हैं जो कि किन्हीं दो संख्याओं के ऊपर लगती हैं, ठीक है। किन के ऊपर लगती है बच्चों? किन्हीं दो संख्याओं के ऊपर, उन्हें हम द्विआधारी संक्रियाएं कहते हैं, ठीक है। सोनू बेटा जब मास्टर क्लास होगी तब आप अपने, अपने इस डाउट को पूछ लेना। अभी आज की क्लास में फोकस रखो द्विआधारी संक्रियाएं सीखने पर, क्योंकि आसान टॉपिक है, यदि ये समझ में आ गया तो बल्ले बल्ले हो जाएगी आपकी, ठीक है। बीटेक के बच्चों बहुत सारे कॉलेज हैं, एक कॉलेज नहीं है। एग्जाम देने के बाद बीटेक का नंबर कॉलेज कौन सा है? बेटा जेई का एग्जाम देने के बाद में आपकी रैंक निकलेगी, उस रैंक के आधार पर आपको कॉलेज मिलता है, ठीक है। मास्टर क्लास जब होगी बेटा तब मैं आपको बता दूंगा, एक दिन पहले मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। हाँ जल्दी रिवीजन कराएंगे, क्विज आएगी बेटा, अभी थोड़ा सब्र करो, पहले आप कंसेप्ट को सीख लो, ठीक है। द्विआधारी संक्रियाएं क्या होती है? वे संक्रियाएं जो कि किन्हीं दो चीजों के ऊपर लागू होती है, उन्हें हम द्विआधारी संक्रियाएं कहते हैं, ठीक है बच्चों।
अब बच्चों मैं आपको बताता हूं कि योग, अंतर, गुणा और भाग पर द्विआधारी संक्रियाएं कैसे लगती हैं, ठीक है। तो जैसे कि मान लो, देखो सबसे पहले तो दर्शाते कैसे द्विआधारी संक्रिया को, वो सीख लो, ठीक है। तो बच्चों द्विआधारी संक्रिया को दर्शाया जाता है या तो स्टार द्वारा या फिर में हम डॉट द्वारा भी दर्शा देते हैं, ठीक है। यदि इस प्रकार से आपके पास कोई लिखा गया हो तो इसका मतलब है ये कोई द्विआधारी संक्रिया है, द्विआधारी संक्रिया है। जैसे कि मान लो मैंने लिखा ए स्टार बी, तो इसका मतलब ये कि ए और बी पर कोई द्विआधारी संक्रिया काम कर रही है। अब वो क्या होगी ये तो भगवान ही जाने, वो तो जो होगी जो होगी, बट इसका मतलब ये है कि ए और बी पर कोई द्विआधारी संक्रिया काम कर रही है। या फिर मान लो मैं ऐसा लिख दूं ए डॉट बी, तो इसका मतलब है कोई ना कोई संक्रिया यहां पर काम जरूर कर रही है, ठीक है। तो ये होती है बच्चों द्विआधारी संक्रिया। अब देखो यदि हम बात करें आर से आर में, ठीक है, आर से आर में बच्चों यदि हम द्विआधारी संक्रिया की बात करें तो देखो द्विआधारी संक्रिया में दो अवयव हैं ए और बी, तो इनको ए कॉमा बी के रूप में लिखेंगे। तो इसलिए बच्चों मैंने यहां पर आर क्रॉस आर लिखा, ठीक है। अब द्विआधारी संक्रिया लगने के पश्चात में जो अवयव हमें प्राप्त होगा वो भी बच्चों आपके आर में ही होना चाहिए। तो आर क्रॉस आर से ये आर में होती है, ठीक है। द्विआधारी संक्रिया लगने के पश्चात जो अवयव हमें प्राप्त होगा वो उसी में होना चाहिए जिसमें द्विआधारी संक्रिया लग रही है, ठीक है। तो वो भी बच्चों हमारा किसमें होना जरूरी है, आर में होना जरूरी है, ठीक है। अब देखो मान लो हमारे पास कोई द्विआधारी संक्रिया है जो कि आर क्रॉस आर से आर में लग रही है, तो सबसे पहले मान लो प्लस वाली है, योग वाली द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। तो अब आप मुझे ये बताओ कि क्या दो संख्याओं का योग वास्तविक संख्या होती है? बिल्कुल, कोई सी भी आप दो वास्तविक संख्या ले लेना, उनका योग हमेशा वास्तविक संख्या ही होगी, ठीक है। जैसे कि दो और तीन इनका योग करोगे तो अभी पांच मिलेगा, दो और माइनस तीन इनका योग करोगे तो भी आपको माइनस का एक मिलेगा, जो कि रियल नंबर है, वास्तविक संख्या है। तो इसका मतलब वास्तविक संख्याओं पर योग संक्रिया लगती है, वास्तविक संख्याओं पर योग संक्रिया लगती है। ऐसे बच्चों में बात करूं माइनस की तो माइनस पर भी लगती है, गुणा की गुणा पर भी लगती है, भाग की तो भाग पर भी बच्चों लगती है संक्रिया, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है कि आर क्रॉस आर से आर में द्विआधारी संख्या योग भी होती है, अंतर भी होती है, गुणा भी होती है और भाग भी होती है, ठीक है बच्चों। अच्छा बच्चों, यदि मान लो मैं इस आर क्रॉस आर की जगह पर एन क्रॉस एन ले लूं, मान लो मैंने द्विआधारी संक्रिया लगाई एन क्रॉस एन में, और मुझे मिलेगा भी क्या फिर? एन ही मिलेगा, ठीक है। तो मैंने ये द्विआधारी संक्रिया लगाई। अब आप लोग मुझे ये बताओ, क्या योग, अंतर, गुणा और भाग द्विआधारी संक्रिया इन पर काम करती हैं? तो पहले बात करते हैं योग की, ठीक है। तो योग में देखो यहां पर हमें दो संख्या लेनी है, ए और बी, जहां पर ए और बी दोनों ही प्राकृत संख्याओं से ली गई हो, ठीक है। तो योग की बात करें तो ए प्लस बी, अब क्या ए प्लस बी का जो मान आएगा वो मान लो सी आया, और सी बच्चों हमेशा बिलोंग्स टू एन रहेगा। आप लोग करके देख लो, कोई भी दो वास्तविक संख्या लो, उन दोनों सॉरी कोई भी दो प्राकृतिक संख्या लो, उन दोनों प्राकृतिक संख्याओं को जोड़ो तो आपको प्राकृतिक संख्या ही मिलेगी। जैसे कि मान लो मैंने एक को तीन के साथ जोड़ा तो मुझे चार मिला, एक प्राकृतिक संख्या है। सात को मैंने पांच के साथ जोड़ा, बारह मिला, एक प्राकृतिक संख्या है। तो दो प्राकृतिक संख्याओं का योगफल हमेशा प्राकृतिक संख्या होती है। इसका मतलब प्राकृतिक संख्याओं पर योग संक्रिया काम करती है, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब मैं बात करता हूं माइनस की, मतलब कि अंतर की। तो क्या अंतर काम करती है, ये मुझे बताओ। क्या प्राकृतिक संख्याओं पर अंतर संक्रिया काम करती है? चलो चेक करते हैं। अब अंतर संक्रिया का मतलब ये है कि यदि मैं ए में से बी को घटाऊं तो यदि मुझे सी अवयव मिले तो वो सी अवयव भी प्राकृत संख्या में होना चाहिए। क्या बच्चों ये होता है? नहीं होता। क्यों? देखो मान लो मैंने एक और दो लिए, तो जब मैं एक में से दो घटाऊंगा मेरे पास क्या मिलेगा? माइनस एक। क्या माइनस एक प्राकृत होता है? नहीं होता। तो यहां पर मुझे क्या मिलना चाहिए था? प्राकृत, जो कि नहीं मिला। इसका मतलब अंतर संक्रिया नहीं होती है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। उसके अलावा यदि मैं बात करूं गुणा की, यानी कि यदि मैं ए और बी का गुणा करने पर सी लेके आऊं तो सी एन में होना चाहिए। बताओ क्या होता है? कोई भी दो प्राकृत संख्याओं का गुणनफल क्या प्राकृत संख्या होती है? बिल्कुल होती है बच्चों। कोई भी दो प्राकृत संख्याओं का गुणनफल प्राकृत संख्या होती है, ठीक है। तो ये भी बच्चों संक्रिया होती है। अब बात करूं बच्चों मैं भाग की, मतलब यदि मैं ए में बी का भाग लगाऊं तो जो मुझे सी मिले वो प्राकृत होना चाहिए। क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता। देखो मैंने एक में दो का भाग लगाया तो एक बटे दो मिला, क्या ये प्राकृत है? नहीं है। तो इसका मतलब अंतर और भागफल एन क्रॉस एन में संक्रियाएं नहीं होती हैं, ठीक है। एन क्रॉस एन में संक्रियाएं क्या होती हैं? योगफल और गुणा। क्लियर बच्चों? तो इस तरीके से यदि आपको चेक करना हो कि संक्रिया लग रही है या नहीं लग रही है तो आप ऐसे चेक कर सकते हो।
ओके बच्चों, चलो अब हम एक उदाहरण देखते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर बोला गया, सिद्ध कीजिए आर में योग, अंतर और गुणा द्विआधारी संक्रियाएं, किंतु भाग आर में द्विआधारी संक्रिया नहीं है, ठीक है। अच्छा बच्चों, भाग नहीं होगी द्विआधारी संक्रिया, क्यों नहीं होगी मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है, क्यों नहीं होगी, ठीक है। साथ ही सिद्ध कीजिए कि भाग शून्येतर वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। तो अब यहां पर चेक करते हैं हम कि क्यों होती है संक्रिया, क्यों नहीं होती। तो सबसे पहले बारी है योग की, ठीक है, ठीक है बच्चों। अब देखो हमारे पास आर क्रॉस आर से आर में एक द्विआधारी संक्रिया है योग की, ठीक है। इस प्रकार कि यदि हम ए में बी को जोड़ें तो हमें सी मिले, ठीक है। अब ये ए, बी और सी तीनों ही आपके वास्तविक संख्या होनी चाहिए। अब बच्चों किन्हीं भी दो वास्तविक संख्याओं का योग सदैव वास्तविक संख्या होती है। चाहे मान लो आपने लिया दो और अंडर रूट तीन, दोनों वास्तविक हैं, दोनों को जोड़ोगे दो प्लस अंडर रूट तीन मिलेगा, ये भी क्या है, वास्तविक ही तो है, ठीक है। तो इसका मतलब दो वास्तविक संख्याओं का योग सदैव वास्तविक संख्या होगा। तो बच्चों ये योग में संक्रिया है, ये योग में क्या है, संक्रिया, ठीक है। अच्छा बात करें अंतर की, तो अंतर भी क्या हो जाएगा, अंतर का मतलब है ए माइनस बी करने पर मुझे सी मिले, यदि मैंने A B C belongs to R ले रखे हो तो, ठीक है। अब देखो यहां पर करके देखते हैं, तो मान लो मैंने ए की जगह पर पांच लिया, बी की जगह पर मैंने माइनस दस ले लिया, तो कितना मिल जाएगा, ये पांच प्लस दस बराबर पंद्रह मिल जाएगा। ये क्या है मेरा, वास्तविक है, इसका मतलब अंतर भी संक्रिया होती है, ठीक है, अंतर भी बच्चों संक्रिया होती है। अच्छा इसके बाद आ जाते हैं गुणा पर। अब गुणा का मतलब है कि यदि मैं ए का बी से गुणा करूं तो मुझे सी मिलना चाहिए, जहां पर ए, बी और सी वास्तविक हो, ठीक है। अब आप कोई सी भी ऐसी वास्तविक संख्या ले लो जिनका गुणा करने पर वास्तविक आता हो, ऐसी सारी संख्याएं हैं, ठीक है। ऐसी बच्चों कोई भी संख्या नहीं है जिनका आप गुणा करो और आपको अवास्तविक संख्या मिल जाए, यानी कि काल्पनिक संख्या आपको मिल जाए, ऐसी कोई भी संख्या नहीं है, ठीक है। सारी संख्याएं, सारी वास्तविक संख्याएं ऐसी हैं जिनका गुणा करने पर वास्तविक मिलेगा। चाहे मैं दो गुणा अंडररूट तीन ही क्यों ना करूं, तो ये दो वर्गमूल तीन देगा जो कि वास्तविक है, ठीक है। तो ये भी बच्चों आपकी संक्रिया होती है। अब आते हैं भाग पर। देखो भाग जो है ना वो आर क्रॉस आर से आर में संक्रिया नहीं है। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि बच्चों मान लो मैंने ए बराबर जीरो बी बराबर दो ले लिया, ठीक है, तो दो बटे जीरो ये परिभाषित नहीं है। तो यदि आपका हर शून्य हो गया तो उस केस में बच्चों ये संक्रिया नहीं होगी, ठीक है। तो इसलिए हमने बोला कि भाग में संक्रिया नहीं है आर क्रॉस आर में। अच्छा, अब यदि मैं इस आर क्रॉस आर में से जीरो को हटा दूं, मतलब इसको शून्येतर ले लूं, are not ले लूं, तो are not से are not टू are not में ये क्या हो जाएगी बच्चों? संक्रिया हो जाएगी। कैसे? अब देखो हमारे पास ज़ीरो नहीं है तो जो मर्ज़ी वो ले लो। मान लो हमने लिया दो बटे अंडरूट तीन, तो ये भी क्या है, एक रियल नंबर है, वास्तविक संख्या है। तो इसका मतलब बच्चों शून्येतर वास्तविक संख्याओं के लिए भाग एक संक्रिया होती है, जबकि पूरे रियल नंबर के लिए, पूरी वास्तविक संख्याओं के लिए भाग एक संक्रिया नहीं होती। ठीक है, दस ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। बच्चे कह रहे हैं सर आपने माइनस दस क्यों लिया, दस क्यों नहीं लिया? चलो दस ले लेते हैं, तो पांच माइनस दस बराबर क्या आ जाएगा, माइनस पांच। क्या माइनस पांच रियल है? बिल्कुल है। कुछ भी ले लो आप, जो आपकी मर्जी वो ले लो, जो मर्जी वो ले लो आप। ठीक है, गुणा में ले लो। चलो आपने कहा पांच गुणा माइनस छह बराबर माइनस तीस होगा। देख लो भाई यहां पर भी ये वास्तविक, ये वास्तविक, ये भी वास्तविक है, तो इसका मतलब ये भी संक्रिया है। ठीक है, आप कोई सी भी संख्या ऐसी ले लो, कोई सी भी ऐसी वास्तविक संख्या ले लो। ठीक है बच्चों, क्लियर? तो ये रहा आपके पहले क्वेश्चन का आंसर। सर भाग वाला समझ में नहीं आया। ठीक है बेटा, भाग वाला मैं फिर से समझाता हूं। देखो बच्चों, भाग में पहले मैंने आर क्रॉस आर से आर में संक्रिया ली। ठीक है, अब आर में एक अवयव जीरो होगा, वास्तविक संख्याओं में जीरो होता है। ठीक है, तो देखो मैंने ए बराबर जीरो और बी बराबर दो लिया। अब यदि मैं बी बरा बी बटे ए करने को जाऊं तो बी बटे ए बराबर क्या होगा, दो बटे जीरो। अब दो बटे जीरो बच्चों क्या है, अपरिभाषित है। दो बटे जीरो क्या है, अपरिभाषित है। हम लोग लिखते ही है ना कि हर जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये क्या हो गया, अपरिभाषित। इसका मतलब यहां पर ये संक्रिया नहीं होगी। ठीक है, ठीक है अंजलि बेटा, ये संक्रिया नहीं होगी। अब मैंने क्या किया, मैंने अपने इस समुच्चय को आर की जगह पर are not कर दिया। मैंने समुच्चय आर की जगह पर are not कर दिया, मतलब मैंने शून्येतर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय ले लिया। ठीक है बेटा, ए का मान कहीं पर भी हो सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। चलो ऐसा करो, मैंने ए बराबर दो बी बराबर जीरो ले लिया। अब लगा अब लगा लो, चलो ए बटे बी, तो क्या आएगा, दो बटे जीरो आएगा ना। कुछ भी ले सकते हो यार, ऐसा कोई वो नहीं है, है ना। ए बी कहीं भी ले सकते हो, ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं पे भी। ये तो मैंने माने बस मान। ठीक है, एक बार फिर से बताएं, चलो फिर से बता देते हैं। देखो बच्चों भाग में देखो प्लस माइनस गुणा में तो आपको समझ में आ गया होगा, प्लस माइनस गुणा में सही बच्चों को समझ में आ गया, ठीक है। अब भाग में मैं आपको फिर से बताता हूं। तो बच्चों भाग में हमारी संक्रिया कहां से कहां में लग रही है, पहले लग रही है आर क्रॉस आर से आर में, ठीक है।
अब देखो यदि मैंने इसमें a बराबर दो बी बराबर जीरो लिया, ठीक है, चलो ऊपर वाले को भूल जाओ, मैंने a बराबर दो बी बराबर जीरो लिया, ठीक है। अब यदि मैं a बटे बी निकालू तो वो आएगा दो बटे जीरो। अब दो बटे जीरो तो बच्चों परिभाषित है ही नहीं, दो बटे जीरो तो परिभाषित है ही नहीं, वो भी हो जाएगा बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे, बेफिक्र रहो। जो मास्टर क्लास लगवाऊंगा ना उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करवाऊंगा मैं। आर क्रॉस आर क्या है? आर क्रॉस आर बच्चों आपके देखो ए और बी हैं, ए भी आपका आर में से लेना है, बी भी आर में से लेना है, ठीक है। तो जो संक्रिया में क्रमित युग्म होते हैं ए कॉमा बी के रूप में, तो वो कहां से लिए गए? आर क्रॉस आर में से लिए गए हैं, समुच्चय आर से समुच्चय आर के कार्तीय गुणन में से लिए गए हैं, ठीक है। सर ए बराबर जीरो बी बराबर दो ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं बेटा, क्यों नहीं ले सकते? देखो इस केस में लिया हमने बी बटे ए निकाला तो वह परिभाषित आ गया, ठीक है। देखो आप ये तो हमने माने हैं बच्चों, ये तो हमने माने, हम तो संख्याओं के द्वारा बताने चाह रहे थे, ठीक है। देखो थ्री अपॉन जीरो ले लो, क्या वो परिभाषित है? नहीं है। चार अपॉन जीरो ले लो, नहीं है परिभाषित। तो हर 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 में जब भी जीरो जीरो आएगा तब वो परिभाषित नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए आर क्रॉस आर से आर में बच्चों ये संक्रिया नहीं है, ठीक है। बट यदि मैंने इस are note कर दिया तो अब जीरो नहीं ले सकता नीचे, तो अब ये संक्रिया हो जाएगी, ठीक है। ठीक है दिलीप मौर्य, हाँ ए बराबर जीरो बी बराबर तीन ले सकते हो बेटा, कुछ भी ले सकते हो, ये मैंने रैंडमली लिए हैं, ठीक है। आपको समझाने के लिए मैंने ये जस्ट एग्जाम्पल लिए हैं, आपकी मर्जी, आप जो लेना चाहो वो ले सकते हो, ठीक है। अब बच्चों चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि अंतर तथा भाग एन में द्विआधारी संक्रिया नहीं है, ये सिद्ध करिए, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था अभी कि एन क्रॉस एन से एन में अंतर और भाग द्विआधारी संक्रिया नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं क्यों नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं अंतर के लिए, ठीक है। तो मान लो मेरे पास में कोई दो अवयव हैं ए और बी, जो कि एन में है, ठीक है। अब यदि मैं ए में से बी को घटाऊं तो जो मुझे सी मिलेगा तो सी भी एन में होना चाहिए, तभी बच्चों ये संक्रिया होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, अब मान लो मैंने ए बराबर एक लिया माना, ए बराबर एक है, बी बराबर मैंने तीन ले लिया, ठीक है। अब ए माइनस बी यदि हम निकालें तो हो गया एक माइनस तीन, तो ये कितना आ जाएगा माइनस दो। अब मुझे बताओ कि माइनस दो क्या प्राकृत संख्या है? नहीं, ये प्राकृत संख्या नहीं है। इसका मतलब जब मैं दो प्राकृत संख्याओं को घटा रहा हूं तो वो सदैव प्राकृत संख्या नहीं दे रहा है। इसका मतलब प्राकृत संख्याओं में अंतर एक संक्रिया नहीं है, प्राकृत संख्याओं में अंतर एक संक्रिया नहीं है। यदि यहां पर ये मुझे नेचुरल नंबर ही मिलता ना हमेशा, तब बच्चों ये संक्रिया होती, बट यहां पर नहीं मिल रहा तो ये संक्रिया नहीं है। ओके, अब बात करें बच्चों भाग की, तो भाग में देखते हैं, ठीक है। तो सेम यहां पर भी पहले मैं ये मान लेता हूं, माना मान लो मेरे पास में ए और बी ये एन समुच्चय के अवयव है, ठीक है। तो जब मैं ए में बी का भाग लगाऊं तो मुझे जो सी मिले वो भी एन होना चाहिए, तभी ये संक्रिया होगी, अदरवाइज नहीं होगी। अब मैंने माना ए बराबर है दो, बी बराबर है तीन, ये मैंने मान लिया, ठीक है। तो देखो ए बटे बी क्या होगा, ए बटे बी हो जाएगा दो बटे तीन। अब मुझे ये बताओ क्या दो बटे तीन वास्तव प्राकृत संख्या होती है? दो बटे तीन प्राकृत संख्या नहीं होती है, दो बटे तीन प्राकृत संख्या नहीं होती है। तो इसका मतलब ये भी बच्चों संक्रिया नहीं है, ठीक है। एक बच्चा पूछ रहा है नेचुरल क्यों वास्तविक तो है ना सर? बेटा यहाँ जो संक्रिया लग रही है वो आपकी एन क्रॉस एन से एन में लग रही है, आर क्रॉस आर से आर में नहीं लग रही है। प्रश्न में बोला गया है कि भाग और अंतर एन में, एन मतलब प्राकृत संख्याओं में द्विआधारी संक्रिया नहीं है, ठीक है। आर में नहीं है, ये एन में है, ठीक है बच्चों, क्लियर ये वाला क्वेश्चन? अच्छा, अब हम चलते हैं बच्चों द्वि एक क्विज पर, ठीक है। चलो जो बच्चे क्विज क्विज कर रहे थे उनके लिए क्विज लेकर आते हैं, ठीक है बच्चों। तो इस क्विज का मुझे आंसर दीजिएगा। यहां पर आपके पास में देखो क्वेश्चन दिया गया, माना कि एक द्विआधारी संक्रिया है ए डॉट बी बराबर में तीन ए प्लस चार बी माइनस में दो, तो आपको चार डॉट पांच का मान ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखो ए की जगह क्या है चार और बी की जगह पर क्या है पांच, तो सिंपल सा यहाँ पर ए की जगह चार बी की जगह पांच रख दो, आपका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल आसान प्रश्न, इसी तरीके के प्रश्न आते हैं बच्चों पेपर में भी। तो ए की जगह चार रखो, बी की जगह पांच रखो, आंसर बताओ मुझे। ए डॉट बी बराबर है तीन ए प्लस चार बी माइनस दो।
बच्चों आपका समय होता है यहां पर समाप्त, ठीक है। तो देखो बच्चों क्या होगा, ए डॉट बी बराबर है तीन ए प्लस चार बी माइनस दो। हमसे क्या पूछा गया है, चार डॉट पांच का मान। तो यहां पर देखो ए की जगह पर क्या है चार, बी की जगह पर पांच, रख दो इन मानों को यहां पर। तो हो गया तीन गुणा चार प्लस चार गुणा पांच माइनस दो, चार तिया बारह, पांच चौके बीस माइनस दो, तो कितना हो गया ये बत्तीस माइनस दो मतलब कि तीस हो गया। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, सी विकल्प। देखो कितना आसान क्वेश्चन था, कितना आसान बच्चों क्वेश्चन है। बिल्कुल बच्चों छठी सातवीं की फीलिंग आ रही होगी आपको, राइट बच्चों, ऐसी फीलिंग आ रही है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं बच्चों द्विआधारी संक्रियाओं पे, द्विआधारी संक्रियाओं पे ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बच्चों हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, जिसका नाम है द्विआधारी संक्रियाओं के गुणधर्म, ठीक है। अब बच्चों द्विआधारी संक्रियाओं के चार गुणधर्म है। पहला गुणधर्म है क्रम विनिमय, दूसरा गुणधर्म है साहचर्य, तीसरा गुणधर्म है तत्समक अवयव, और चौथा गुणधर्म है बच्चों प्रतिलोम। बच्चों ये जो टॉपिक है ना द्विआधारी संक्रियाओं के गुणधर्म, ये टॉपिक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। देखो यदि पेपर में दो तीन अंक का क्वेश्चन आएगा द्विआधारी संक्रिया से तो वो इसी टॉपिक से आएगा, ठीक है। तो इस टॉपिक को अच्छे समझिएगा, इन चारों संक्रियाओं को अच्छे, इन चारों गुणधर्मों को अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रियाओं की, ठीक है। देखो क्रम विनिमय का मतलब क्या होता है, क्रम का मतलब होता है क्रम, ऑर्डर, विनिमय का मतलब होता है अदला बदली। यानी कि यदि हम क्रम की अदला बदली कर दें और उससे हमें सेम चीज मिले तो उसे हम क्रम विनिमय नियम कहते हैं। क्रम विनिमय नियम के बारे में आप लोग काफी सारी बातें पढ़ चुके हो पहले ही, ठीक है। आपने काफी जगह पर क्रम विनिमय पहले ही पढ़ लिया है, ठीक है बच्चों। अब हम लोग क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रियाएं जानते हैं, ठीक है। देखो क्रम विनिमय का मतलब क्या है, क्रम विनिमय का मतलब यह है कि मान लो हमारे पास कोई स्टार को द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है, और यदि ए स्टार बी, यदि मैंने ए और बी पर द्विआधारी संक्रिया लगाई तो ए स्टार बी बराबर होना चाहिए बी स्टार ए के, ठीक है। यदि बच्चों ए स्टार बी बराबर हो बी स्टार ए के, तो इसका मतलब है कि क्रम विनिमय नियम का पालन हो रहा है, ठीक है। यदि ए स्टार बी बराबर हो बी स्टार ए के, तो इसका मतलब है क्रम विनिमय नियम का पालन हो रहा है।
ओके बच्चों, जी हाँ, ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए हो तो वही सेम चीज यहाँ पर होती है, ए स्टार बी बराबर बी स्टार ए होना चाहिए। ठीक है, अच्छा अब बच्चों हम लोग एक एक करके जानेंगे कि क्या योग क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, क्या अंतर क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, क्या गुणा करता है, क्या भाग करता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आरंभ करते हैं योग के साथ में। तो मान लो मेरे पास में कोई स्टार, कोई द्विआधारी संक्रिया है जो कि आर से आर में परिभाषित है। ठीक है, आर क्रॉस आर से आर में परिभाषित है। ठीक है, ये मान लो हमारे पास कोई द्विआधारी संक्रिया है। अब हमारे पास में ए स्टार बी क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए स्टार बी बराबर हो जाएगा ए प्लस में बी, ये हो जाएगा। ठीक है, अच्छा बच्चों बी स्टार ए क्या होगा, बी स्टार ए बराबर हो जाएगा बी प्लस ए। अब आप लोग मुझे ये बताओ क्या ए प्लस बी और बी प्लस ए बराबर होता है? क्या बच्चों ए प्लस बी और बी प्लस ए बराबर होता है? बिल्कुल बराबर होता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। चलो इसको एक उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। मान लो मैंने ए बराबर पांच बी बराबर चार लिया। ठीक है, सबसे पहले मैंने ए प्लस बी किया तो ये हो गया पांच प्लस चार बराबर में नौ। फिर मैंने बी प्लस ए किया, ये हो गया चार प्लस पांच बराबर में नौ। तो देखो दोनों केसों में बराबर आएगी। तो इसका मतलब बच्चों योग क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। ठीक है, योग संक्रिया क्रम विनिमय नियम का पालन करती है। ठीक है, अब इसके बाद आ जाते हैं हम अंतर पर। अंतर, अब अंतर के लिए संक्रिया क्या होगी? अंतर के लिए संक्रिया होगी ए स्टार बी बराबर ए माइनस बी। ठीक है, अब बच्चों बी स्टार ए क्या होगा? बी स्टार ए बराबर होगा बी माइनस में ए। ठीक है, अब हमें यह देखना है कि क्या A star B B star A के बराबर होता है, यानी कि क्या A minus B B minus A के सदैव बराबर होता है। तो आप लोग देखोगे कि ये सदैव बराबर नहीं होता। ठीक है, जैसे कि मान लो मैंने एक उदाहरण लिया, ए बराबर मैंने ले लिया चार, बी बराबर मैंने ले लिया पांच। ठीक है, तो ए माइनस बी देखो कितना आएगा, ये हो गया चार माइनस पांच मतलब माइनस एक, और बी माइनस ए कितना होगा, ये हो जाएगा पांच माइनस चार बराबर में एक। तो आप मुझे बताओ क्या ए माइनस बी और बी माइनस ए बराबर है? नहीं है ना बराबर। तो इसका मतलब अंतर संक्रिया क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करती। ठीक है, योग करती है अंतर नहीं करती। ऐसे बच्चों तीसरी संक्रिया होती है हमारी गुणा, गुणा पे चेक करके देखते हैं।
अब गुणा के लिए ए स्टार बी बराबर हो जाएगा ए बी के और बी स्टार ए बराबर हो जाएगा बी ए के, ठीक है। चलो इसको एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो हमें देखो क्या लेकर आना है, बी ए बी बराबर में बी ए लेके आना है। चलो चेक करते हैं। मान लो मैंने ए बराबर चार, बी बराबर पांच लिया, ठीक है। तो देखो ए बी क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा चार गुणा पांच, मतलब कि बीस हो जाएगा। ए बी क्या हो जाएगा बच्चों मेरे पास, बीस हो जाएगा। अच्छा बी ए कितना होगा, ये हो जाएगा पांच गुणा चार, ये भी बीस होगा। तो यहां पर देखो ए बी और बी ए दोनों बराबर हैं, ए बी और बी ए दोनों की दोनों बच्चों बराबर हैं। इसका मतलब गुणा क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, ठीक है। बच्चे कह भी रहे हैं सर करेगा, ठीक है। अच्छा बच्चों अब चौथी संक्रिया है आपकी भाग। चौथी कौन सी है, भाग। क्या भाग करेगा? इसका मतलब ए स्टार बी बराबर हो जाएगा ए बटे बी और बी स्टार ए बराबर हो जाएगा बी बटे ए। क्या ए बटे बी बराबर होगा बी बटे ए के? तो ये बच्चों सदैव नहीं होता। उदाहरण के तौर पर मान लो मैंने ए बराबर पांच, बी बराबर तीन लिया, तो ए बटे बी क्या देगा, पांच बटे तीन, जबकि बी बटे ए क्या देगा, तीन बटे पांच। दोनों बराबर हैं क्या? नहीं है। इसका मतलब भाग क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता, ठीक है। तो आपको केवल इतनी बात याद रखनी है कि योग और गुणा ये दो द्विआधारी संक्रियाएं क्रम विनिमय नियम का पालन करती हैं, अंतर और भाग क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करती, ठीक है। अब चलते हैं बच्चों हम अगली द्विआधारी संक्रिया पर। तो अगली द्विआधारी संक्रिया साहचर्य। अब साहचर्य का मतलब क्या होता है? तो बच्चों आपने देखा होगा कि यदि हम योग के साहचर्य की बात करें तो a plus B plus C बराबर होता है a plus of B plus C के। इसी को जानते हैं आप साहचर्य के नाम से, है ना बच्चों। काफी जगह पर पढ़ा है आपने, जैसे क्रम में पढ़ा है वैसे ही आपने साहचर्य भी काफी जगह पर पढ़ा है। तो यही होता है बच्चों साहचर्य। ए प्लस बी एक साथ लिखे हुए हैं, फिर प्लस में सी लिखा हुआ है, ये बराबर होता था A plus of B plus C के, ठीक है। अब यही चीज हम बच्चों द्विआधारी संक्रियाओं पे करेंगे, ठीक है। मतलब द्विआधारी संक्रियाओं पे हमारे पास में तीन संख्याएं होंगी ए बी सी, ठीक है, जिनके ऊपर संक्रियाएं लग रही होंगी और इस प्रकार से लग रही होंगी कि A star B star C बराबर होगा A star of B star C के, ठीक है। यदि बच्चों तीन संख्याएं इस तरीके का पालन करती हैं तो इसका मतलब वो साहचर्य नियम का पालन कर रही हैं।
ठीक है, अब हम लोग बच्चों यहाँ पर भी यही चीज देखेंगे कि क्या योग अंतर गुणा भाग साहचर्य नियम का पालन करते हैं। तो मैं आरंभ करता हूं योग के साथ, ठीक है। तो योग के साथ आरंभ किया। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब देखो A star B star C, इसका मतलब हो गया ए प्लस बी प्लस में सी, ये मतलब हो गया, ठीक है। और A star B star C, इसका मतलब हो गया A plus of B plus C, इसका मतलब बच्चों ये हो गया, ठीक है। अच्छा, अब देखो ये योग साहचर्य नियम का पालन करता है क्या? आप लोग पहले ही पढ़ चुके हो कि योग साहचर्य नियम का पालन करता है, ठीक है। तो यहां पर पालन हो जाएगा, ठीक है। चाहे आप उदाहरण ले लो, ए बराबर तीन, बी बराबर चार, सी बराबर पांच ले लेते हैं मान लो, ठीक है। तो देखो A plus B of plus C क्या होगा, ये हो जाएगा तीन प्लस चार प्लस में पांच। पहले तीन और चार को जोड़ा तो सात प्लस पांच हो गया, सात और पांच आ गया बारह, ठीक है। इसी प्रकार A plus of B plus C ये बराबर हो जाएगा तीन प्लस चार प्लस पांच के। अब चार और पांच को पहले जोड़ना पड़ेगा तो पांच और चार नौ, नौ और तीन बारह हो जाएगा, तो आ गए ना बराबर। इसका मतलब योग साहचर्य नियम का पालन करता है, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों अंतर की। तो अंतर में क्या होना चाहिए, अंतर में A star of B star C, जहां पर ए स्टार बी ब्रैकेट के अंदर है, ये बराबर होना चाहिए A minus B minus C के। देखो आपको स्टार की जगह पर उस संक्रिया को लगाना है, ये मतलब होता है स्टार का, ठीक है। इसी प्रकार यदि हम A star of B star C की बात करें तो हो जाएगा A minus of B minus C. अब वैसे तो बच्चों आप छोटे क्लासेज में जानते हो कि अंतर साहचर्य गुणधर्म का पालन नहीं करता है। चलो हम इसको यहां पर एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो मान लो मैंने ए बराबर तीन, बी बराबर चार, सी बराबर पांच लिया, ठीक है। तो यहां पर देखो A minus B of minus C क्या होगा, तो ये हो जाएगा तीन माइनस चार ऑफ माइनस पांच। अब तीन में से चार को घटाया, माइनस एक आया, तो हो गया माइनस एक माइनस पांच, तो हो गया माइनस का छह, ठीक है। इसी प्रकार मैंने A minus of B minus C निकाला। अब ए का मान कितना है तीन माइनस, ये हो गया चार माइनस पांच, तो हो गया तीन माइनस चार में से पांच को घटाया तो माइनस का एक, ये हो गया माइनस एक, तो ये हो गया तीन प्लस एक अर्थात चार। अब देखो क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं है ना बराबर। तो इसका मतलब अंतर संक्रिया साहचर्य गुणधर्म का पालन नहीं करती है, ठीक है। ऐसे बच्चों आप लोग गुणा के लिए चेक करोगे।
गुणा के लिए चेक करोगे। अब गुणा के लिए क्या हो जाएगा, ए गुणा बी ऑफ गुणा सी बराबर हो जाएगा ए गुणा ऑफ बी गुणा सी। तो आप देखोगे कि गुणा भी साहचर्य नियम का पालन करता है, ठीक है। अब चौथे नंबर पर आएगी आपकी भाग वाली। अब भाग वाली का मतलब क्या हो जाएगा कि ए भाग बी भाग सी बराबर होना चाहिए ए भाग ऑफ बी भाग सी के। क्या ये होता है? चलो चेक करते हैं। देखो पहले मैं ए भाग बी भाग सी निकालता हूं, तो इसका मतलब हो गया ए बटे बी भाग सी, अर्थात ये हो गया ए बटे बी गुणा एक बटे सी, तो ये हो गया ए बटे बी सी, ठीक है। ऐसे उसको निकालते हैं ए भाग बी भाग सी को, अब ये हो जाएगा ए भाग बी बटे सी, अब ये हो जाएगा ए बटे बी गुणा सी, तो ये हो गया ए सी बटे बी। क्या ये दोनों बात एक समान है? नहीं है। तो इसका मतलब भाग भी साहचर्य नियम का पालन नहीं करता है। बोल रहा हूं बच्चों, मैं कमेंट देख रहा हूं। देखो अगर आपने पढ़ाई नहीं करी तो फिर दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो हमें टॉपिक सारे खत्म करने इसलिए। तो इसका मतलब साहचर्य नियम का पालन कौन कौन कर रहा है? योग और गुणा, अंतर और भाग नहीं करते, ठीक है। इसके बाद ये बच्चों आपका एक क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए ए स्टार बी बराबर ए प्लस टू बी द्वारा प्रदत्त साहचर्य नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल है यार, हमें यहां संक्रिया क्या दे रखी है, ए स्टार बी बराबर ए प्लस टू बी दे रखा है, ठीक है, ये दे रखा है। हमें ये देखना है कि साहचर्य नियम का पालन करता है या नहीं करता, ठीक है। तो सिंपल से हमने ए बी सी तीन अवयव ले लिए जो कि आर में है, ठीक है। अब साहचर्य का क्या मतलब है? साहचर्य का मतलब है कि A star B star C बराबर होना चाहिए A star of B star C के, ठीक है। अब देखो पहले मैंने ए स्टार बी में संक्रिया लगाई, तो ए स्टार बी का मतलब है ए प्लस टू बी, तो हो गया A plus two B star C, ठीक है। एल एच एस तो हमारे पास ही आ गया। अब आर एच एस देखो, आर एच एस क्या आएगा? आर एच एस हमारे पास आ जाएगा ए स्टार ऑफ, यदि मैंने बी और सी में संक्रिया लगाई तो ए की जगह पर आ जाएगा बी प्लस में सी की जगह पर आ जाएगा बी, बी की जगह पर आ जाएगा सी, तो हो गया टू सी, ठीक है बच्चों। अब ये क्या है, ए प्लस टू बी और फिर स्टार सी है, ये है A star two B plus में सी। अब बच्चों एक संख्या मेरे पास ये है, एक ये है, इन दोनों के ऊपर संक्रिया लगाऊंगा। तो अब ऐसा समझो ये कैपिटल ए है, ये कैपिटल बी है, हमें ए स्टार बी लगाना है, तो ए प्लस टू बी होगा। अब ए की जगह पर तो यही आ जाएगा ए प्लस में टू बी, ठीक है, प्लस दो सी हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ पर यदि मैं लगाऊँगा तो ए की जगह पर ए है प्लस बी की जगह पर यहाँ पर ये पूरा है तो हो गया दो गुणा बी प्लस में टू सी, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया A plus two B plus two C, यहाँ पर क्या हो गया A plus two B plus four C. तो क्या ये दोनों बात सही है? नहीं है। तो इसका मतलब ये साहचर्य नियम का पालन नहीं करते, ठीक है। अब बच्चों हम चलते हैं तत्समक अवयव पर। अब तत्समक क्या होता है इसको समझते हैं, ठीक है। तो तत्समक में क्या होता है, तत्समक का बच्चों आपको बिल्कुल इंपॉर्टेंट गुणधर्म है कि ए स्टार ई बराबर होना चाहिए ए के, बराबर होना चाहिए ए स्टार ए के, ठीक है। तो आपको एक ऐसा अवयव लेना है जिसका यदि किसी और अवयव के साथ संक्रिय लगाओ तो वही दूसरा अवयव आपको मिल जाए, ठीक है। आपको ऐसा अवयव ढूंढना है, तो वो होता है बच्चों आपका तत्समक अवयव, ठीक है। जैसे यदि हम बात करें योग की, तो योग पर जीरो तत्समक अवयव होता है, योग पर जीरो क्या होता है, तत्समक अवयव होता है। और बात करें गुणा की, तो गुणा पर बच्चों एक, ये तत्समक अवयव होता है, ठीक है। तो ये होता है तत्समक। तत्समक अवयव पहचानने के लिए आपको क्या करना है, आपको इस संक्रिया का उपयोग करना है, आपको इस लाइन का उपयोग करना है, इस समीकरण का, ए स्टार ई बराबर ए बराबर ई स्टार ए, ठीक है। अब बात करते हैं प्रतिलोम की। तो प्रतिलोम क्या होता है? अब बच्चों प्रतिलोम एक ऐसा अवयव बी होता है जिसका यदि हम किसी ए के साथ में संक्रिय लगाएँ तो हमें तत्समक अवयव मिले और ये बराबर हो बी स्टार ए के। तो यहाँ पर बी को हम ए का प्रतिलोम कहते हैं, ठीक है, प्रतिलोम कहते हैं। जैसे मैं बात करूँ योग की, तो योग के लिए ए का प्रतिलोम होता है माइनस ए, और बात करूँ बच्चों गुणा की, तो गुणा के लिए वन अपॉन ए होता है प्रतिलोम, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी द्विआधारी संक्रियाएँ, ठीक है। अब बच्चों आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करने जा रहे हैं। ये बच्चों आपकी आज का लास्ट क्विज है, तो इसका आंसर और बता दीजिए मुझे कि यदि ए स्टार बी बराबर A square plus B square हो तो आपको एक स्टार दो स्टार पांच का मान बताना है, कितना होगा। बताइए बच्चों इसका आंसर मुझे। ए स्टार बी बराबर A square plus B square हो तब एक स्टार दो और फिर स्टार पांच का मान क्या होगा।
बच्चों आज की क्लास का टाइम हो गया है, इसलिए मैं आपकी कमेंट नहीं देख पा रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में बच्चों मैं आपकी कमेंट बिल्कुल देखूंगा, ठीक है, और आपके जो भी डाउट है उनको नेक्स्ट क्लास में मैं पूरा कर लूंगा, ठीक है। अब देखो हमें ये निकालना है, तो सबसे पहले हम एक स्टार दो निकालेंगे। एक स्टार दो क्या हो जाएगा, एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग, दो का वर्ग चार और एक पांच हो गया, तो अब ये बन गया पांच स्टार पांच। अब ए की जगह पर पांच, बी की जगह पर पांच, तो पांच का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर, ये हो गया हमारे पास पचास। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, बी विकल्प, ठीक है। तो ऐसे बच्चों इनको सॉल्व करना। अब आज की क्लास को बच्चों यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास में बच्चों हम बात करेंगे आपके नेक्स्ट अध्याय प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन की।